चलो फिर। चलो फिर आगे बहुत सारे लोग आ चुके हैं। गेमर अनुज, पूजा कना, hi everyone, Aryan hi hi, Kalyan hi, Aditya Sehar hi, Pratiksha hi, hello. चलो फटाफट से ज्वाइन हो जाओ। आज हम लोग देखने वाले बहुत मस्त वाला चैप्टर जो आपका एक फेवरेट चैप्टर भी और बहुत ज़्यादा इजी चैप्टर है, तो इसको समझेंगे आज के वीडियो में। Good evening everyone, good evening Chetna, ठीक है। चलो फिर फटाफट से आ जाओ दोस्तों। आज का जो वीडियो है बहुत ज़्यादा एनर्जेटिक होने वाला है, बहुत ही ज़्यादा यूजफुल होने वाला है आपके लिए, ठीक है। तो इसमें हम लोग ना बहुत सारे क्वेश्चन देखेंगे, तो फटाफट से इस वीडियो को अपने फ्रेंड के साथ शेयर कर दो, जो भी आपके दोस्त लोग होंगे टेंथ स्टैंडर्ड में होंगे, जो भी बोर्ड के एग्जाम देने जा रहे हैं उनके साथ इसको शेयर करना है, क्योंकि महाराष्ट्र स्टेट बोर्ड में इसी से रिलेटेड जो इस चैप्टर है ना, इसमें से ही क्वेश्चन मोस्टली पूछे जाएंगे। क्योंकि इस और या फिर या फिर क्या हो सकता है कि वैल्यू चेंज कर दें, टाइप तो सेम ही होता है दोस्तों, राइट या रॉन्ग, ठीक है। तो क्वेश्चन के टाइप सेम मिल सकते हैं आपको, हो सकता है कि आपके क्वेश्चन के वैल्यू चेंज कर दे और उसके हिसाब से आपको क्वेश्चन सॉल्व करना होगा, ठीक है। तो क्या करेंगे, फटाफट से अपने दोस्त लोग को शेयर कर दो, अपने जितने भी फ्रेंड्स हैं सबके साथ इस वीडियो को शेयर कर दो, ताकि उनके साथ उनका भी उनका भी क्या हो जाए, उनको उनका भी भला हो। जैसे आपका भला हो रहा है, बोलते नहीं कि अपना भला सबका भला, सबको लेकर साथ में चलना है दोस्तों, ठीक है। तो यहाँ पर बहुत सारे लोग जुड़ चुके हैं, अभी मुझे और लोगों की जरूरत है ताकि मैं इस वीडियो को स्टार्ट कर सकूं। तो फिर कैसा है, आ, तो पिछले कुछ वीडियो में हम लोग ने बहुत, जैसे राहुल सर ने और मैंने कुछ आपके मैथ्स के चैप्टर्स लिए हैं, तो उस चैप्टर्स को आप लोग ने बहुत अच्छे तरीके से प्रिपेयर कर लिया होगा। आज के वीडियो में हम लोग ना एक नया चैप्टर देखने वाले जो आपको दिखाई दे रहा रहेगा, कौन सा है वो, Coordinate Geometry है, ठीक है। तो Coordinate Geometry को स्टार्ट करने से पहले मैं एक बार फिर से बोल रहा हूँ कि फटाफट से जो भी चैनल पर नए आए हैं वो क्या करना है, उन्हें उन्हें फटाफट से सब्सक्राइब कर देना है चैनल को, और जो जो भी जिन्होंने भी इस वीडियो को लाइक नहीं किया फटाफट से लाइक कर दे, कर दीजिए, ठीक है। तो आज का लाइक का टारगेट हम लोग थाउजेंड रखते हैं, ठीक है। फटाफट से थाउजेंड लाइक्स कर देना, ठीक है दोस्तों। ओके, अभी अभी फटाफट से इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स लोग के साथ शेयर कर दो, जो भी आपके टेंथ स्टैंडर्ड में है, जो भी आपके भाई बहन टेंथ स्टैंडर्ड में है छोटे, या फिर कोई बड़े भाई बहन आपके टेंथ स्टैंडर्ड में, उनके साथ शेयर कर दो। कोई आपका ट्यूशन दोस्त, ट्यूशन वाला दोस्त है, या फिर और भी बहुत सारे आपके फ्रेंड्स होंगे दोस्तों, स्कूल के फ्रेंड्स, ट्यूशन के फ्रेंड्स, सबके साथ इस वीडियो को शेयर करना है ताकि वो लोग ज्वाइन करें और फटाफट से इस वीडियो को समझे और उनका भी कुछ यूज में आए इस वीडियो का, ठीक है। चलिए फिर स्टार्ट करें आज का वीडियो, करूं? ओके, ठीक है। तो कैसे आप सभी लोग, I hope you are fine. तो मैं नौशाद स्वागत करता हूं आपका हमारे यूट्यूब चैनल JR Tutorials में। यहां पर आज हम लोग देखने वाले हैं कौन सा टेंथ स्टैंडर्ड का Coordinate Geometry वाला चैप्टर। और Coordinate Geometry वाला चैप्टर बहुत ईजी है, इसके अंदर हम लोग को करना कुछ नहीं, बस फॉर्मूले को दिमाग में रखना और दो तीन कंसेप्ट है उनको भी दिमाग में रखना है, ठीक है। तो फॉर्मूले बड़े ही ईजी है आज के, जो चार से छह फॉर्मूले हैं जो भी मैं आपको बताऊंगा, चार या फिर छह भी हो सकते हैं, छह मेन फॉर्मूले हैं, उसको हम लोग आज सीखेंगे। सबसे पहले फॉर्मूलेज को लर्न कैसे करना है वो देखेंगे। दूसरी चीज उसके बेस हम लोग क्वेश्चन, उसके ऊपर बेस अपन क्वेश्चन देखने वाले हैं, ठीक है। अब क्वेश्चन को एक किसी किसी क्वेश्चन को क्या होता है, दो तरीके से भी सॉल्व किया जा सकता है, ठीक है। तो उन क्वेश्चन को हम लोग दो तरीके से किस तरीके से सॉल्व करेंगे वो भी हम लोग समझते हुए चलेंगे, ठीक है। तो हेलो एवरीवन, मैं यहाँ पर हूं नौशाद और आप मेरे बच्चे फटाफट से आ जाओ, हम लोग इसको फटाफट से क्वेश्चन को देख लेंगे, ठीक है। चलिए स्टार्ट करें आज का वीडियो। ओके चलो फिर सबसे पहला हम लोग क्या देखने वाले, फॉर्मूले देखने वाले। तो सबसे पहला जो फॉर्मूला है आपका डिस्टेंस फॉर्मूला है। डिस्टेंस मतलब होता क्या है, जैसे आप मेरे सामने बैठे हुए दोस्तों, हमारे और आपके बीच की दूरी काफी लंबी है, लेकिन उसको हम लोग फाइंड आउट कर सकते हैं। वो कौन सा फॉर्मूला है दोस्तों, डिस्टेंस फॉर्मूला। अब हम लोग क्या कर रहे हैं, हम लोग है ना सिंपल, जब भी Coordinate Geometry जब भी करते हैं ना दोस्तों, Coordinate Geometry, उसके अंदर हमारे पास दो कोऑर्डिनेट्स होते हैं, ठीक है, दो मेन कोऑर्डिनेट। मान लो कि मेरे पास एक लाइन, हमारे और आपके बीच में एक मैंने लाइन ज्वाइन कर दी, लाइन जैसे मतलब मैं एन पॉइंट हूं, एन फॉर नौशाद, और आप मेरे बच्चे, मैंने बी पॉइंट ले लिया आपको, तो एन और बी का जो डिस्टेंस फाइंड करना है सिंपल, कैसे फॉर्मूला, कैसा फॉर्मूला होगा वो, सिंपल सा इस तरीके से एक फॉर्मूला होगा। क्या होगा, अंडर रूट। अब अंडर रूट मान लो मेरे कोऑर्डिनेट से x one comma y one और आपके कोऑर्डिनेट से क्या है x two comma y two. दोस्तों समझ रहे हो, मेरा क्या है x one comma y one और आपका क्या है x two comma y two. तो सिंपल सा फॉर्मूला क्या बनेगा, देखो इजी एकदम, ज्यादा टेंशन लेना नहीं है। क्या आ जाएगा, x two minus x one का square plus y two minus y one का स्क्वायर, इस तरीके से फॉर्मूला हो जाएगा। क्लियर हो गया फॉर्मूला? फटाफट से इसको दिमाग में डालो किस तरीके से लर्न करना है, ठीक है। अब सेकंड फॉर्मूला देखते हैं, सेक्शन फॉर्मूला। जैसे मान लो आपके पापा घर पर आए, आप और आपके भाई बहन है, ठीक है, और उन्होंने क्या किया, पापा ने एक गन्ने का टुकड़ा लाया है जिसमें बड़ा सा गन्ना है, जिसमें दस पीसेस है। क्या किया पापा ने, आपके छोटे भाई को दिया तीन हिस्सा और आपको दिया सात हिस्सा, ठीक है। तो देखो उसमें नोट्स होते हैं, छोटे छोटे पार्ट्स, जैसे गन्ना होता है ना, इस तरीके से आपने देखा होगा। तो क्या किया उसमें दस हिस्से, मान लो तीन हिस्से आपको दिए और बचे हुए सात हिस्से किसको दिए, आपके, मतलब तीन हिस्से छोटे भाई को दिए, सात हिस्से आपको दे दिए। मतलब क्या किया मैंने, इस शुगर केन को, इस गन्ने को मैंने थ्री टू सेवन पार्ट में डिवाइड कर दिया, ठीक है। इस तरीके से मैंने क्या किया, इसको सेक्शन में डिवाइड कर दिया। जब भी किसी भी चीज को अपन डिवाइड करते तो उस वक्त कौन सा फॉर्मूला लगता है दोस्तों, सेक्शन फॉर्मूला वाला फॉर्मूला लगता है, ठीक है। तो सेक्शन फॉर्मूला बड़ा ही ईजी है। देखो रेशो क्या है यहाँ पे थ्री टू सेवन का, उसी तरीके से आपको क्वेश्चन में रेशो दिया होगा, तो वो रेशो क्या होगा, एम इस टू एन का रेशो होगा। दिख रहा है आपको ये एम इस टू एन। तो मान लो मुझे मेरी कोई लाइन है जिसको एम इस टू एन में डिवाइड किया हुआ है, दो पॉइंट से लाइन में, एक है मान लो सी और दूसरा है डी। सी का कोऑर्डिनेट्स क्या होगा एक्स वन वाई वन और डी का कोऑर्डिनेट क्या होगा एक्स टू वाई टू, ठीक है। अब इसको क्या करेंगे हम लोग, इसमें सेक्शन फॉर्मूला अप्लाई करेंगे, ब-, करेंगे, बड़ा ही इजी है। देखो सिंपल, सबसे पहले एम और एन को देखो, नीचे लिख दो एम एन एम एन, ऊपर भी लिख दो एम एन एम एन, बीच में लिखना है प्लस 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 प्लस। अब नेक्स्ट स्टेप क्या होगा, एम के साथ हमेशा टू वाला आता है। कौन सा टू, सिर्फ ऊपर में, नीचे में m plus n m plus one ऐसे ही रहेगा। ऊपर में क्या हो जाएगा दोस्तों, ऊपर में सिंपली आपका कुछ ऐसा होगा। देखो एम के साथ क्या आएगा, आएगा हमारा x, x coordinate find कर रहे हैं तो क्या आएगा x2 और यहाँ पे x1, इसके साथ आएगा y2, यहाँ पे आएगा y1, ठीक है दोस्तों। कंफ्यूज बिल्कुल भी नहीं होना है आपको, x1 पहले नहीं लिखना है दोस्तों, टू पहले वन बाद में, याद रखना, टू बड़ा है तो टू पहले आएगा, वन बाद में। क्लियर हो गया।
ओके, अब याद रखना सेक्शन फॉर्मूला हमेशा हमें क्या देता है, कोऑर्डिनेट देता है, मतलब क्या देगा, एक्स कॉमा वाई की वैल्यू देगा। अब नेक्स्ट बढ़ते हैं एक और एक और फॉर्मूला जिसका नाम है मिड पॉइंट फॉर्मूला, जो क्या है हमारा सेक्शन फॉर्मूले का एक भाई है, समझ लो छोटा भाई समझ लेते हैं। वहां पर क्या होता है, देखो यहाँ पर सेक्शन फॉर्मूला में क्या होता है, एम इस टू एन का रेशो दिया होता है। जिस भी जगह पे एम इस टू एन का रेशो मतलब क्या होगा, वन इस टू वन। मतलब हम लोग को मान लें इस बार पापा ने जो गन्ना लाया उसमें दस हिस्से थे और दोनों भाई को इस बार दोनों भाई को इस बार पांच और पांच पांच हिस्से दे दिए, मतलब क्या किया उसको वन इस टू वन के रेशो में डिवाइड कर दिया। जब भी किसी भी चीज को वन इस टू वन के रेशो में डिवाइड किया, फाइव टू फाइव क्या होता है, फाइव टू फाइव होगा five upon five that is equal to one upon one. जब भी सेम भी रेशो में डिवाइड करेगा तो फॉर्मूला कुछ इस तरीके से बनता है जहां पे एम और एन की वैल्यू इक्वल हो जाती है और उसको थोड़ा सिंप्लीफाई करेंगे ना, जब यहाँ पे एम और एन को वैल्यू सेम डालेंगे और सिंप्लीफाई करेंगे ना तो आपको कुछ ऐसा मिलेगा। डायरेक्ट फॉर्मूला आपको दे रहा हूं, इसको लर्न करना कैसे, x one plus x two divided by two comma y one plus y two divided by two. इतना क्लियर हो गया, कोई डाउट यहाँ पे नहीं ना? अब यहाँ पे देखेंगे कोऑर्डिनेट ऑफ सेंट्रॉइड। अब सेंट्रॉइड होता क्या है, मान लो आपके पास एक ट्रायंगल है, उसके मीडियंस आपने ड्रॉ किए, मतलब ट्रायंगल है मान लो, ट्रायंगल में ऊपर वाले पॉइंट से अगर मैं कोई लाइन खींचता हूँ और नीचे वाले को दो इक्वल पार्ट में डिवाइड करता हूँ उसको बोलते हैं मीडियन। ऐसे करके अपन ने मीडियन ड्रॉ किए और जहां पर भी मीडियन आके क्रॉस करते हैं ना एक दूसरे को, उस पॉइंट को बोलते हैं अपन सेंट्रॉइड। और सेंट्रॉइड को डिनोट किया जाता है पॉइंट, मतलब कौन से जी से डिनोट किया जाता है, ठीक है। अब जी से मैंने डिनोट कर दिया तो उसके कुछ कोऑर्डिनेट्स होंगे, तो कोऑर्डिनेट्स उसमें भी निकालते हैं अपन। कैसे निकालते हैं, एक्स कॉमा वाई से निकालते हैं। अब ये एक्स कॉमा वाई की वैल्यू निकलेगी कैसे, निकलेगी कैसे भाई, देखो सिंपल सा है, अपने पास तीन पॉइंट्स है, कौन से, ए बी सी, तीनों ही कुछ ना कुछ कोऑर्डिनेट हो गया। मान लो ए का x one comma y one, B का एक्स टू वाई टू और सी का एक्स थ्री वाई थ्री। तो जो जी का कोऑर्डिनेट क्या होगा, सिंपल सा x one x two x three तीनों को ऐड कर दो, x one plus x two plus x three, और यहाँ पे इन लोगों को क्या करना है, मीन निकालना, मतलब डिवाइड बाय थ्री। सिमिलरली यहाँ पे y one plus y two plus y three divided by three. Hope ये फोर फोर फॉर्मुलेज आपके क्लियर हो गए होंगे। कोई डाउट कोई दिक्कत तो यहाँ पर आपके लिए कमेंट सेक्शन कभी भी खुला हुआ है, ठीक है। ओके, अब यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं होनी, होनी चाहिए आपको दोस्तों। हम लोग अभी एक और अच्छा सा फॉर्मूला देखने वाले जिस फॉर्मूले का नाम क्या होता है, स्लोप, ठीक है। क्या होता है, स्लोप। तो चलो स्लोप को फटाफट देख लेते हैं, स्लोप होता क्या है। Slope is what, slope is Hindi में बोला जाए तो ढाल। आपने पहाड़ देखा है दोस्तों, पहाड़ पे समझ लो यहाँ पर मैंने एक बड़ा सा पत्थर रखा, तो यहाँ पर मैं खड़ा हूं, तो क्या करोगे आप, पत्थर ऐसे स्लोप में ऐसे गोल गोल घूमते घूमते मेरे को उड़ा देगा, ठीक है। उसी तरीके से इसको बोलते हैं हम लोग स्लोप। देखो अब समझ में आया कि नहीं आया। अब हर एक चीज का एक स्लोप होता है, ठीक है। अब जैसे माइकल जैक्सन जब डांस करता है तो देखो ऐसे करके बैंड होता है, याद है आप लोग को, आपका उसका डांस स्टेप आपको याद होगा, वो आगे की तरफ इस तरीके से बेंड होता है। तो ये देखो ये दिख रहा है, ये एंगल बनाते हैं कुछ तो भी जमीन के साथ, समझ में आ रहा है। तो ये कुछ टेढ़ा ऐसे खड़ा है तो मतलब क्या है, उसका स्लोप होगा कुछ, समझ में आया। ओके, अब स्लोप होता क्या है इतना समझ में आ गया होगा। स्लोप को हिंदी में बोला जाता है ढाल। क्या बोला जाता है, ढाल। अब ढाल मतलब ये वाला ढाल नहीं जो लड़ाई के टाइम पे अपन इस्तेमाल करते हैं वो ढाल नहीं, ढाल मीन्स ढलान वाला ढाल, ठीक है। अब स्लोप को निकालते कैसे, दो तरीका है।
सिंपल, देखो मान लो मुझे एक लाइन दी हुई है जो एक्स एक्सिस के साथ, ये मान लो मेरी एक्स एक्सिस है, ये मेरा वाई एक्सिस है, एक्स एक्सिस के साथ कोई तो भी एंगल बना है थीटा, तो उस टाइम पे इस लाइन का स्लोप, इस लाइन का, ये मेरे इंपॉर्टेंट लाइन है, इस लाइन का स्लोप क्या होगा, स्लोप को डिनोट किया जाता है एम से, तो मैं सिंपली ऐसे लिखूंगा m is equal to what, tan theta. क्या हो जाएगा, tan theta. कोई डाउट दोस्तों? नहीं ना। अब मान लो दूसरा एक और केस होगा, दूसरा केस क्या होगा कि आपको ऐसे लाइन दी होगी, उसमें दो पॉइंट्स दिए होंगे आपको, पहला दिया रहेगा, पहला दिया रहेगा आपको मान लो ए और दूसरा दे दिया बी। यहाँ पर लिखता हूँ एक्स वन वाई वन और यहाँ पे लिखता हूँ एक्स टू वाई टू, ठीक है। अब स्लोप निकालने का एक और मेथड है, क्या फॉर्मूला है दोस्तों, सिंपल सा y two minus y one upon x two minus x one, ठीक है। इस तरीके से आप फॉर्मूलेज को नोट कर लो, अगर फॉर्मूलेज आपके क्लियर है तो हम लोग एक्सरसाइज पे बढ़ सकते हैं दोस्तों, ठीक है। फॉर्मूले नोट हो गए, ठीक है, कोई डाउट नहीं, कोई दिक्कत, ठीक है। चलो फिर फटाफट से और हम लोग और क्वेश्चंस देखते हैं, मतलब आज क्वेश्चंस देखना है दोस्तों, हम लोग रिवीजन कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे अगर ये चीज आपको क्लियर है तो मैं आगे बढ़ सकता हूँ, ठीक है। चलिए ठीक है, पहला क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन नंबर वन एमसीक्यू टाइप का क्वेश्चन है। फटाफट से क्वेश्चन देखो और क्वेश्चन को रीड करो और आंसर करो। मैं फटाफट से पहले रीड करता हूँ। If P is the mid point of AB, P क्या है, मिड पॉइंट है किसका, एबी का, where A is what minus four comma two and B is what six comma two, then the coordinates of P is what, क्या होगा? फटाफट से कमेंट कौन कर रहा है देखते हैं फटाफट से दोस्तों। चलो आ जाओ, देखते किसका सबसे पहला कमेंट रहता है। जो पहला वो सिकंदर, ठीक है, जो जीता वो सिकंदर, मतलब जो भी सबसे पहला आएगा वही जीतेगा, ठीक है। यहाँ पे फटाफट से मुझे आंसर की जरूरत दोस्तों, ठीक है, जिसका आंसर आएगा मुझे बता दो, मैं वेट करता हूँ थोड़ा सा आपके लिए। आ, मैं थोड़ा सा चाहिए तो आपके लिए फॉर्मुलेस लिख देता हूँ मिड पॉइंट वाला, चले ठीक है। अब मेरे पास पॉइंट क्या है, ए और बी पॉइंट से, तो ए मेरा क्या है फोर कॉमा टू है, इसको लिखने का सबसे पहले x one comma y one, B मेरा क्या है सिक्स कॉमा टू है, उसको लिखूंगा मैं x two comma y two. मुझे किसके कोऑर्डिनेट निकालने हैं, मान लो मेरे पास लाइन है ये ए और बी, इसका मिड पॉइंट कौन है पी, तो पी के कोऑर्डिनेट मान लेता हूं मैं एक्स कॉमा वाई, वो मुझे निकालना है। तो मिड पॉइंट का फॉर्मूला डालूंगा, क्या आएगा, सबका ऑप्शन था एकदम धड़ाधड़ ऑप्शन आ रहा है, यस क्या आएगा, चलो देखते हैं किसका राइट है। बहुत सारे बच्चों का ए ए ए ए आ रहा है, बहुत सारे बच्चों कुछ का सी भी आ रहा है, कुछ का बी भी आ रहा है, ठीक है। चलो देखते हैं किसका आंसर करेक्ट है। अब मिड पॉइंट निकालना है, फॉर्मूला क्या होता है, मिड पॉइंट का फॉर्मूला होता है x comma y is equals to x one plus x two divided by two comma y one plus y two divided by two. चलो फॉर्मूला का अप्लाई कर देते हैं फटाफट से। एक्स वन कितना है दोस्तों यहाँ पे मुझे बताओ, माइनस फोर है, ओके, और एक्स टू कितना है यहाँ पे six divided by two, y one कितना अपने पास टू है, वाई टू कितना है टू, ठीक है। माइनस फोर प्लस सिक्स कितना होगा two, two upon two comma four upon two, कितना आ जाएगा दोस्तों वन कॉमा टू। अब किसका किसका वन कॉमा टू आया, दैट इज ऑप्शन ए.
बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, सही है दोस्तों, आपने बहुत अच्छे तरीके से आंसर किया है, मुझे बहुत मजा आ रहा है आज आपके साथ। Option number A is the right answer, ठीक है, चले ओके दूसरा क्वेश्चन देखते हैं, ये भी हमारा एक एमसीक्यू है दोस्तों, मजा आने वाला है। The distance between point P and Q, ये ऐसा कुछ तो भी दिया हुआ क्या है, फाइव सेंटीमीटर, मतलब दो पॉइंट्स उनके बीच का डिस्टेंस दे दिया हुआ है। जब डिस्टेंस दिया हुआ है तो कौन सा फॉर्मूला आना चाहिए दिमाग में, डिस्टेंस फॉर्मूला। कौन सा formula, distance formula. Distance formula आ गया सबके दिमाग में, क्या था distance formula, under root x two minus x one का square plus y two minus y one का स्क्वायर, आया सबके दिमाग में? ओके ये आ गया। अब then find the value of x, x find करना है, कैसे करेंगे, चलो किसका ऑप्शन, और क्वेश्चन नंबर टू का सेकंड, इसका ऑप्शन बताइए मुझे, आंसर बताइए क्या आएगा, किसका किसका आ रहा है करेक्ट मुझे बता दो दोस्तों, सेकंड क्वेश्चन का, ठीक है, सेकंड क्वेश्चन चाहिए मुझे, फर्स्ट वन नहीं, ठीक है, फर्स्ट वन डन, कोई डाउट नहीं, सेकंड वन पे बढ़ते हैं, ठीक है। चलो एक मिनट ले लो आप लोग के लिए, मैंने एक मिनट रखा है यहाँ पे, किसका किसका आंसर आ रहा है। ओके चलिए फिर आ, मैं फॉर्मूला लिख देता हूँ फटाफट, जब तक कोई दिक्कत नहीं। डिस्टेंस फॉर्मूला लिख देता हूँ। डिस्टेंस फॉर्मूला किसके बीच का डिस्टेंस है हमारा, पी क्यू का, तो मैं सिंपल लिखूंगा डिस्टेंस ऑफ पी क्यू, और सिंपली मैं इसको ऐसे भी लिख सकता हूँ पी क्यू। फॉर्मूला क्या होगा, x two minus x one का square plus y two minus y one का स्क्वायर, ठीक है ओके। अब x2 में फाइव को लूंगा, x1 किसको लूंगा, टू को, तो फाइव माइनस टू का स्क्वायर प्लस y2 क्या है, x, x minus two का स्क्वायर। चलो फटाफट देखते हैं क्या आंसर आएगा। PQ मुझे दिया हुआ है क्या, कितना, five, taking square on both the side, दोनों साइड में क्या लूंगा, स्क्वायर लूंगा। स्क्वायर लूंगा तो क्या जाएगा इधर पर ट्वेंटी फाइव, फाइव माइनस टू का कितना हो जाएगा, फाइव माइनस टू कितना हो जाएगा, थ्री, थ्री का स्क्वायर इज व्हाट, नाइन. यहाँ पे क्या लगेगा, a minus b whole square, यानी कि a square minus two a b यानी कि फोर एक्स प्लस बी का स्क्वायर यानी कि फोर, ठीक है। अब क्या होगा, फोर, अब देखो एक्स स्क्वायर वैसे ही रहेगा, ट्वेंटी फाइव ये साइड आएगा तो ट्वेंटी फाइव माइनस नाइन कितना हो जाएगा, ट्वेंटी फाइव माइनस नाइन हो जाएगा हमारा सिक्सटीन, सिक्सटीन में से फोर जाएगा तो कितना बचेगा, सिक्सटीन में से फोर जाएगा तो बचेगा ट्वेल्व, यानी कि माइनस ट्वेल्व, यहाँ पे माइनस फोर एक्स। अब आप लोग को क्या मिल गया दोस्तों, आप लोग ने पढ़ा हुआ है दोस्तों ये चीज, बहुत सारे बच्चों का सी ऑप्शन आ रहा है। चलो देखते हैं किसका किसका C is the correct option. देखते हैं सबसे पहले इसको इसको सॉल्व कर लेते हैं। अभी क्या quadratic equation, quadratic equation solve करना बहुत आसान है। इसको स्प्लिट करना है ट्वेल्व को दो नंबर में, दो नंबर में स्प्लिट करना, जिसका पहला क्या होगा माइनस, माइनस माइनस क्या होगा प्लस, माइनस प्लस क्या होगा माइनस। देखो पहला क्या आएगा माइनस एज इट इज, दूसरा माइनस नहीं लिखना उठा के, माइनस माइनस प्लस लिखना है। उसके बाद तीसरा साइन माइनस प्लस माइनस। अब देखो मल्टीप्लाई करने पे उस नंबर का क्या आना चाहिए, दोनों पर ऐसे ढूंढने जिनका मल्टीप्लाई करने पे ट्वेल्व आना चाहिए। और अब उसके बाद यहाँ पे क्या मिला सब्सट्रैक्ट, सब्सट्रैक्ट करने पे हमें क्या मिलना चाहिए फोर। चलो ढूंढते कौन सा नंबर है। देखो फोर थ्री ट्वेल्व होता है, यस, और फोर माइनस थ्री कितना होता है वन, हमें कितना चाहिए फोर, रॉन्ग।
ट्वेल्व वन जा ट्वेल्व होता है, ट्वेल्व माइनस वन कितना होता है, इलेवन, रॉन्ग। तीसरा अभी एक और ऑप्शन है हमारे पास सिक्स टू जा, तो सिक्स टू जा ट्वेल्व होता है, six minus two is what, six minus two is what four, तो पहला आएगा सिक्स, यहाँ पे टू, तो क्या आ गया x square minus six x plus two x minus twelve equal to zero. X common निकलेगा तो एक्स माइनस सिक्स, और यहाँ पर से क्या कॉमन निकलेगा, टू कॉमन निकलेगा तो एक्स माइनस सिक्स। तो आपके आंसर यहाँ से क्या आ जाना चाहिए, देखो मैं इसको शॉर्टकट में अभी खत्म करता हूँ। यहाँ पे x की वैल्यू पहली वैल्यू क्या आ जाएगी, x equals to minus two, और दूसरा, दूसरा x is equals to six, जिसके भी x is equals to minus two, x equals to six है, यानी कि ऑप्शन नंबर क्या, ऑप्शन नंबर कौन सा, x equals to minus two. देखो ठीक से देखो दोस्तों, x equals to minus two आएगा, ऑप्शन नंबर डी। सी बहुत लोग का आया, थोड़ा सा गड़बड़ हो गया। जिसका जिसका सी आया दोस्तों एक बार फिर से ट्राई करिए, देखिए कहाँ पे गड़बड़ हो रहा है, कोई डाउट नहीं, कोई मतलब कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए आप लोग को। देखो सिंपल सा है, कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए। देखो यहाँ पर minus six x plus two x, ठीक है, किसका किसका, ओके अभी इसका डी आया, बहुत सारे बच्चों लोग का डी आया, जिसको भी डाउट है यहाँ पे एक बार क्वेश्चन को समझे, कहीं पर भी दिक्कत कोई भी, भी डाउट तो मैं यहाँ पर आपके लिए हमेशा अवेलेबल है दोस्तों। Option number D is the correct option. बहुत लोगों ने सी ऑप्शन लाया दोस्तों, एक बार फिर से ट्राई करिए, आपका आंसर करेक्ट आएगा, ठीक है। चलिए अभी बढ़ते हैं हम लोग फटाफट से और क्वेश्चन लेने, ये भी ले लेते हैं। The sum of x coordinate of the vertices of triangle is 12 and sum of the y coordinates of the triangle is 9, then coordinates of centroid क्या होगा दोस्तों? चलो फटाफट से फॉर्मूले पे जाते हैं। सेंट्रॉइड का फॉर्मूला क्या था, देखो यहाँ पे सेंट्रॉइड का फॉर्मूला होता है x1 plus x2 plus x3 divided by three comma y1 plus y2 plus y3 divided by three. अब हमें क्या दिया, सम ऑफ एक्स कोऑर्डिनेट दिया हुआ है, क्वेश्चन में जाओ, सम ऑफ एक्स कोऑर्डिनेट क्या दिया हुआ है 12। तो सिंपली बहुत इजीली क्वेश्चन मिल जाएगा हम लोग को, इसका आंसर मिल जाएगा। देखो अभी मैं शॉर्ट में करता हूँ, x1 plus x2 plus x3 divided by three और यहाँ पे क्या आएगा y1 plus y2 plus y3 divided by three. अब x1 plus x2 plus x3 कितना दिया हुआ हम लोग को, सम ऑफ एक्स कोऑर्डिनेट दिया हमको 12 डिवाइडेड बाय 3 और सम ऑफ वाई कोऑर्डिनेट कितना है 9, 9 डिवाइडेड बाय 3, ठीक है। थ्री फोर जा थ्री थ्री जा, ऑप्शन क्या आया हमारा फोर कॉमा थ्री। जिसका जिसका फोर कॉमा थ्री आया फटाफट से गेस करो किसका किसका। ओके बहुत लोगों का फोर कॉमा थ्री आ चुका है दोस्तों, yes right option is what four comma three, correct. Okay बहुत बढ़िया, बहुत लोगों ने सी भी गेस किया दोस्तों, गेस ना करें, सॉल्व करेंगे तो बहुत बढ़िया होगा, बहुत अच्छी तरीके से आपका आंसर आएगा। चलेगा चलेगा, बहुत सही, बहुत लोगों का बी भी आया, डी कुछ लोगों का आया दोस्तों। डी वाले जो है ना प्राजक्ता, आप एक बार सॉल्व करिए क्वेश्चन को, आपके सामने फॉर्मूला है, एक्स कोऑर्डिनेट का सम दिया, वाई कोऑर्डिनेट का सम दिया हुआ है, ठीक है। ओके चलेगा, बहुत बढ़िया, ठीक है। अब बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे। The distance formula is given by, इसका ऑप्शन, इसका फटाफट से बताओ, इसको सॉल्व करने की जरूरत नहीं, आपको मैंने डिस्टेंस फॉर्मूला दिया हुआ है, चलेगा, ठीक है। डिस्टेंस फॉर्मूले पे आ जाओ। डिस्टेंस फॉर्मूला आपको मैंने क्या बताया था, हम लोग ने इसके ऊपर एक क्वेश्चन भी सॉल्व किया, याद करो क्या था डिस्टेंस फॉर्मूला। यस, फोर्थ का क्या आएगा बी, किसका किसका बी आ रहा देखिए जरा। ओके Manisha B, okay, B B B, everyone, yes, very good, very good, very good, चलेगा, बहुत बढ़िया। बी जिसका जिसका है राइट आंसर, ठीक है, आगे सबका बी, चले, ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अभी हम लोग क्वेश्चन नंबर वन के बी पर, जहां पे हमारा ये कौन सा क्वेश्चन है, वन मार्क का एक और क्वेश्चन है, ठीक है, अब इसको सॉल्व करते हैं। चलिए, find the distance between the point, हमारे पास क्या है, पॉइंट दिया हुआ है पी क्यू, पी यहाँ पे क्यू लिखना भूल गया दोस्तों, क्यू लिख देते हैं। Find the distance between the point P Q, जहां पे पी का पॉइंट दिया हुआ है, क्यू का पॉइंट दिया हुआ है, कैसे निकालेंगे इसका आंसर फटाफट से गेस, गेस ना करो, सॉल्व करो दोस्तों, क्या आएगा फटाफट से बताओ, इसका आंसर क्या आएगा। चलो देखें फटाफट से, डिस्टेंस फॉर्मूला लिख देता हूं। डिस्टेंस फॉर्मूला, जब भी डिस्टेंस जिक्र किया रहेगा तो अपन कौन सा फॉर्मूला अप्लाई करेंगे दोस्तों, डिस्टेंस फॉर्मूला। डिस्टेंस फॉर्मूला होता क्या है, यस, डिस्टेंस फॉर्मूला क्या होता है दोस्तों, यस बताओ फटाफट से। डिस्टेंस फॉर्मूला होता है हमारा under root x two minus x one का square plus y two minus y one का स्क्वायर। अब हमारे पास ना एक्स टू है ना एक्स वन है, तो सबसे पहले पी लिखेंगे। पी हमारे पास क्या है, minus one comma one, Q हमारे पास क्या है, फाइव कॉमा माइनस सेवन, ठीक है, इसको लिखेंगे x one comma y one और इसको लिखेंगे हम लोग x two comma y two, right है दोस्तों, यहां तक कोई डाउट? अब पॉइंट्स को पुट कर देंगे फटाफट से, कर दो फटाफट से पुट। देखो यहां पे हमें क्या निकालना, डिस्टेंस फॉर्मूले से हम लोग क्या निकालेंगे, पी क्यू का डिस्टेंस निकालेंगे। इजीली, बहुत इजीली मिल जाएगा। कैसे, y two is what, minus seven, yes, उसके बाद ओके, बहुत सारे लोगों को तो आंसर भी आ गया, बहुत बढ़िया, देखते हैं किसका, ओके टेन टेन टेन, परफेक्ट, एकदम सही आंसर आप लोग का दोस्तों, बहुत फास्ट हो आप लोग तो। तो ये क्या आएगा हमारा फॉर्मूला क्या, x two minus x one, तो यहाँ पर मैं x two minus x one की वैल्यू डालता हूँ। एक्स टू क्या है मेरे पास, five minus x one is what, minus one उसका square, y two is what, minus seven minus one का स्क्वायर। अब फाइव माइनस सिक्स, ये देखो यहाँ पर क्या आ जाएगा, एक minute, minus seven minus one, ठीक है चलेगा, five minus of minus one कितना हो जाएगा, सिक्स। देखो फाइव प्लस वन सिक्स हो गया, सिक्स का square is what, thirty six, और यहाँ पे माइनस सेवन माइनस वन कितना हो जाएगा, माइनस एट, और नेगेटिव नंबर का स्क्वायर हमेशा क्या होता है, पॉजिटिव होता है, ठीक है। माइनस एट का स्क्वायर is what, sixty four, कितना हो जाएगा, सिक्सटी फोर, तो thirty six plus sixty four is what, hundred, और square root of hundred is what, ten. तो यहाँ पर मैं लिखूंगा स्क्वायर रूट ऑफ हंड्रेड, और जिसका जिसका टेन आया बहुत बढ़िया, मगर एक चीज और लिख लेना, क्या मालूम है, यूनिट। यूनिट लिखना से ना आपका जो आधा मार्क्स काटने के जो पॉसिबिलिटीज होती है वो कम हो जाती है। यहाँ पर लिख देंगे यूनिट, डिस्टेंस अपन ने निकालना तो इसलिए यूनिट करके आपको लिख देना, ये इंपॉर्टेंट है, यूनिट लिख देना दोस्तों, बहुत बढ़िया। जिसने जिसने यूनिट लिखा है ना दोस्तों, ऑल the मतलब बोल सकते हैं, मैं आपको वेरी गुड बोल सकता हूँ, लेकिन जिसने जिसने यूनिट नहीं लिखा दोस्तों करेक्ट कर लो आपके आंसर को। आंसर के साथ आप बस एक यूनिट वर्ड लगा दो, आपका आंसर एकदम परफेक्ट है, ठीक है। अब एक और क्वेश्चन लेते हैं, चलेगा। Write the x coordinate and y coordinate of point minus four comma minus five comma four. इसके एक्स कोऑर्डिनेट लिखना है और वाई कोऑर्डिनेट लिखना है। चलो कैसे करेंगे देखें, हम्म, आ जाओ। मुझे पॉइंट क्या दिया, मान लो मुझे पॉइंट दिया हुआ ए, मैं लिखता हूँ लेट ए मुझे दिया माइनस फाइव कॉमा फोर, ठीक है। अब देखो जैसे कोई, कोई बच्चा है इसका नाम नहीं है तो इसका मैंने नाम रख दिया, क्या नाम रख दिया, ए नाम रख दिया, चलेगा। अब कभी भी ऐसा कोऑर्डिनेट दिया होगा तो पहला पॉइंट हमेशा एक्स होता है, दूसरा पॉइंट क्या होता है वाई। तो मुझे कोऑर्डिनेट्स मिल गया एक्स और वाई, तो एक्स कोऑर्डिनेट क्या हो जाएगा, एक्स कोऑर्डिनेट हो जाएगा हमारा और एक्स कोऑर्डिनेट क्या हो जाएगा मेरा? माइनस फाइव और वाई कोऑर्डिनेट मेरा क्या हो जाएगा? देखो सिंपल है, पहला क्या हो गया? माइनस फाइव, दूसरा क्या हो जाएगा? फोर। बहुत बढ़िया, ओके चलेगा। X is equals to minus five, y is equals to four, perfect perfect perfect, ठीक है चलेगा। इस तरीके से लेकिन आपको लिखना पड़ेगा, x coordinate is minus five, y coordinate is four, चलेगा, ओके ठीक है। चलिए बढ़ते फिर आगे, एक और क्वेश्चन है हमारे, बहुत सारे क्वेश्चन, एक क्वेश्चन नहीं है, बहुत सारे क्वेश्चन है। ओके, इसका ऑप्शन नहीं है दोस्त, इसमें ऑप्शन नहीं है, ये हमको सॉल्व करना है। जैसे हर्षल, इसमें ए आपने बोला, ए नहीं बोलना है, आपको ऑप्शंस नहीं दिए हुए, इसमें आपको क्वेश्चन को सॉल्व करना है। अगर आप अभी भी पीछे चल रहे हैं तो आपको क्या करना है, आपकी वीडियो को रिफ्रेश करिए और उसके बाद कमेंट करिए, ठीक है। चलिए अभी आगे बढ़ते फटाफट और क्वेश्चन लेते हैं। यहाँ पे what are the coordinates of origin, ये बताइए मुझे, कौन बता सकता है what are the coordinates of origin? Yes दोस्तों, कोऑर्डिनेट्स ऑफ ओरिजिन गेस करना आपको, कोऑर्डिनेट्स ऑफ ओरिजिन। अब आपके पास ओरिजिन पता है क्या होता है? चलो फटाफट से ओरिजिन आपको बता देता हूँ। मान लो मेरे पास मैंने कोऑर्डिनेट सिस्टम बनाया, ये मेरा है वाई एक्सिस, ये है मेरी एक्स एक्सिस, इसके ऊपर लिख देता हूँ मैं एक्स एक्सिस, यहाँ पे लिखता हूँ मैं वाई एक्सिस। ओके, अब जहां पे दोनों आंखें ना, दोनों आंखें मिलते हैं ना, तो वहां पे आता है हमारा ओरिजिन। अब ओरिजिन का कोऑर्डिनेट्स क्या होता है दोस्तों? क्या होता है? जीरो कॉमा जीरो, परफेक्ट। लेकिन लिखना कैसे है हमें, देखो यहाँ पे मैं लिखता हूँ जीरो कॉमा जीरो, तो ओरिजिन के कोऑर्डिनेट क्या आ जाएंगे दोस्तों? ओ जीरो कॉमा जीरो, ये है आपका आंसर। चलेगा, बहुत बढ़िया, ठीक है ठीक है, वेरी गुड। आप लोग भी स्मार्ट हो मेरी तरह, है ना? <laughs> ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। Find the slope of the line whose inclination is 60 degree. अब एक लाइन दिया हुआ है जिसका इंक्लिनेशन हमें क्या दिया हुआ है? 60 degree with positive x axis. तो पॉजिटिव एक्स एक्सिस का उसका जो इंक्लिनेशन है वो क्या है? 60 डिग्री है। तो मतलब ये मान लो लाइन है, इसका एंगल क्या दिया हुआ है यहाँ पे? 60 डिग्री दिया हुआ है, ठीक है। अब अब जब भी ऐसा 60 डिग्री दिया रहेगा तो हमारे पास स्लोप का फॉर्मूला आएगी नहीं दोस्तों? फटाफट स्लोप का फॉर्मूला डालो और यहाँ पे वैल्यू निकाल के देखो। आपने थोड़ा बहुत तो ट्रिग्नोमेट्री आपको याद होगा, थोड़ा सा याद करने की जरूरत है बस। यहाँ पे टेन, टेन आप लोगों को देखो टेन का पूरा सीरीज याद होना चाहिए। चलो मैं याद करवा देता हूँ। तो हमें निकालना है क्या, एम टेन थीटा, ये फॉर्मूला होता है, मतलब क्या, slope is equal to what, tan theta. अब टेन सिक्सटी वाला डालो फटाफट से, यहाँ पे, यहाँ पे टेन सिक्सटी की वैल्यू डाल, चलो डाल देता हूँ मैं फटाफट से टेन सिक्सटी। अब टेन सिक्सटी क्या होता है दोस्तों, टेन सिक्सटी की वैल्यू याद है आप लोगों को? चलो मैं यहाँ, अरे वाह Vijay, Vijay very good, okay Hardik बहुत बढ़िया, ओके वन रूट थ्री बच्चा ये नहीं आएगा, ओके सब बहुत टेन सिक्सटी, टेन सिक्सटी की वैल्यू दोस्तों बतानी है आपको, टेन सिक्सटी की वैल्यू। ओके रेहाना, रेहाना आपने जो बोला यहाँ पे y two minus y one वाला इस्तेमाल नहीं कर सकते क्योंकि यहाँ पर हम लोग को दिया हुआ है पॉइंट दिया हुआ है, ठीक है। तो आप चलो फटाफट से बढ़ते हैं हम लोग, हमें पॉइंट्स नहीं दिए हुए, हमें दिए हुए थीटा, तो यहाँ पे टेन सिक्सटी की वैल्यू कितनी हो जाएगी, root three, that is the correct option, ठीक है। तो आपको फटाफट से याद भी कर दो, zero, thirty, forty five, sixty और नाइनटी, इस तरीके से टेन पे वैल्यू कहते हैं। जीरो पे क्या होता है दोस्तों, जीरो पे टेन की वैल्यू जीरो होती है, थर्टी पे होता है one by root three, forty five पे होता है वन, सिक्सटी पे होता है रूट थ्री और नाइनटी पे होता है नॉट डिफाइन आपके लिए, ठीक है। ये होते हैं टेन के वैल्यूज होते हैं।
इसको लर्न कर लो दोस्तों, साइन का लर्न करोगे ऑटोमेटिकली सारे लर्न हो जाएंगे। बहुत बढ़िया Chhaya, okay very good, Vinayak बहुत बढ़िया, ठीक है। चले अभी नेक्स्ट और क्वेश्चन है हमारे पास, क्वेश्चन नंबर टू भी है, टू मार्क्स वाले क्वेश्चन, ठीक है। चलिए आ जाइए, find the coordinates of the mid point of line joining point 22,20 and 0,16। हमें मिड पॉइंट का क्या फाइंड करना है, कोऑर्डिनेट फाइंड करना है। एक दफा और मिड पॉइंट फाइंड करेंगे दोस्तों। मान लो मेरे पास पॉइंट है ये दिया हुआ, सबसे पहले क्या करूंगा, लेट लेट लिख के क्या करूंगा मैं, उसका नामकरण करूंगा दोस्तों। नामकरण बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बिना नाम के किसी चीज को मैं बुलाऊंगा तो कैसा लगेगा, अजीब लगेगा नहीं, ए इधर आ, तो ये अजीब हो जाएगा। तो इसको सबसे पहले मैं क्या करूँ, नामकरण हो जाएगा इसका फटाफट से। चलो ट्वेंटी टू कॉमा ट्वेंटी। दूसरा क्या है बी, उसको मैं लिख दूंगा जीरो कॉमा सिक्सटीन, इसको लिखूंगा X one comma Y one और इसको लिखूंगा X two comma Y two, right है। अब हमें क्या निकालना है, मिड पॉइंट। मिड पॉइंट मान लो मेरे पास मिड पॉइंट है, let mid point B, mid point of mid point of what, A B, B M, M से लिखता हूं मैं इसको, ठीक है, कैपिटल एम हो गया। अब एम लिखता हूं मैं, एम क्या आ जाएगा दोस्तों, एम हो जाएगा मेरा, सिंपल है, x comma y that is equal to, simple सा फॉर्मूला क्या होगा, x one plus x two divided by two और y one plus y two divided by two. चलो देखते हैं किसका किसका आंसर परफेक्टली आ रहा है, चेक किया जाए। ओके, eleven by eighteen, eleven by eighteen, eleven by eighteen, बहुत पौछार हो गई है इस तरीके से यहाँ पर इलेवन बाई एटीन के। चलो चेक किया जाए आंसर किसका किसका करेक्ट है। एक्स वन की वैल्यू कितनी है यहाँ पर twenty two by x one is what twenty two, और ये कितना है जीरो डिवाइडेड बाय टू, और यहाँ पर वाई वन कितना है twenty, twenty plus sixteen divided by two, right है। ओके, अब यहाँ पे twenty two divided twenty two plus zero is what twenty two, twenty two divided by two is what eleven, comma twenty plus sixteen is what thirty six, thirty six divided by two is what eighteen. Yes, that is the correct answer. तो हम लोग को यहाँ पर क्या लिखना है, कोऑर्डिनेट्स, मतलब मिड पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स क्या क्या आ गए, इलेवन कॉमा एटीन। परफेक्ट दोस्तों, बहुत बढ़िया, जिसका इलेवन कॉमा एटीन है बहुत बढ़िया, ठीक है, हम्म, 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 बहुत बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। चलिए अब और क्वेश्चन है हमारे पास, इसको भी ट्राई करना है दोस्तों। सबसे पहला फॉर्मूले जो मैंने दिया, सबसे पहले फॉर्मूला को एक बार फिर से रिवाइज कर लिए चाहिए तो, और उसके बाद यहाँ पे आते हैं हम लोग, determine whether the given points are collinear और नॉट। अब इसको कैसे करेंगे, तो कोलिनियर प्रूफ करने के हमारे पास दो मेथड है। पहला क्या, डिस्टेंस फॉर्मूले का इस्तेमाल करो, ठीक है। अब डिस्टेंस फॉर्मूले क्या करेंगे, अपन निकालेंगे तीनों डिस्टेंस। मान लो मेरे पास तीन पॉइंट दिए हो तो पीक्यू निकालूंगा, क्यूआर निकालूंगा, पीआर निकालूंगा। अब कोलिनियर मतलब क्या, दो साइड को जब अपन सम करेंगे ना, वो क्या होगा, डायरेक्टली इक्वल तीसरे साइड को हो जाएगा, ठीक है। मतलब क्या, मान लो मैंने पीक्यू का डिस्टेंस निकाला, मान लो मैं एग्जांपल ले रहा हूं, पीक्यू का डिस्टेंस मान लो थ्री आया, क्यूआर का डिस्टेंस आया, क्यूआर का डिस्टेंस एट आया और पीआर का डिस्टेंस आया थ्री। तो कोई भी दो छोटे साइड, थ्री नहीं, सॉरी थ्री नहीं फाइव आया, ठीक है। तो कोई भी दो छोटे साइड्स, दो छोटे कौन से, ये वाले दोनों छोटों, दोनों छोटों को ऐड कर दो दोस्तों। ऐड करते कितना आ जाएगा इन दोनों को ऐड करने पे eight, that is equal to third side. जब दो साइड को सम करने में तीसरे साइड को इक्वल आएगा, that means वो क्या है, कोलिनियर है। लेकिन हम लोग इसको दूसरे तरीके से करेंगे, आसान वाला, जो हमारा कौन सा मेथड है, स्लोप वाला, क्योंकि वो फटाफट से हो जाता है दोस्तों, फटाफट से हो जाता है एकदम आराम से।
एकदम बोलते नहीं मक्खन है वो। तो मक्खन चीजों को हम लोग आराम से करेंगे और आराम से इसका आंसर लेके आएंगे। मान लो मेरे पास पी दिया हुआ तो सबसे पहले पी को लिख लूंगा minus two comma minus three और यहाँ पर लिख दूंगा x one comma y one. Q दिया हुआ है इसको क्या लिख दूंगा वन कॉमा टू दोस्तों, और ये क्या हो जाएगा मेरा x two comma y two. और तीसरी चीज क्या है आर, आर क्या है मेरे पास फोर कॉमा वन, यहाँ पे क्या हो जाएगा x three comma y three. मैंने क्या बताया, स्लोप निकालूंगा, अगर दोनों का स्लोप अगर इक्वल आ रहा है that means मेरा क्या है वो, that means मेरा कोलिनियर है, ठीक है। तो चलो फटाफट से निकालते हैं, पी क्यू का निकालते हैं, पी क्यू, पी क्यू का स्लोप निकालते हैं, स्लोप ऑफ पी क्यू कैसे आएगा, y two minus y one का y two minus y one upon x two minus x one. अब देखो आप लोग एक बच्चे ने मेरे इधर पे गेस की, मतलब एक फॉर्मूला डाला था y two minus y one, yes perfect Pranav, very good. Pranav का जो फॉर्मूला आया है y two minus y one upon x two minus x one, ये फॉर्मूले का इस्तेमाल करना, परफेक्ट। और बहुतों का आंसर आ भी गया। चले स्टार्ट कर देते हैं। Y two is what, y two is here is what, y two हमारे पास कितना है टू है दोस्तों, और यहाँ पे क्या है minus three upon x two कितना है वन, वन माइनस टू, ठीक है। अभी क्या हो जाएगा यहाँ पे सिंपल सा two, two plus three upon one plus, एक सेकेंड क्या हो जाएगा x two minus x one, two minus of minus three कितना हो जाएगा टू प्लस थ्री, और यहाँ पे one minus of minus two कितना हो जाएगा वन प्लस थ्री यानी कि थ्री, और हमारा आंसर क्या आ जाएगा, सॉरी यहाँ पर मैं एक स्टेप और लेता हूँ दोस्तों, थोड़ा सा माइनस साइन को यहाँ पे गायब करते हैं। यहाँ पे क्या आ जाएगा one plus two is what, one plus two is what, one plus two लिख देते हैं यहाँ पे, और क्या आ गया मेरा फाइव अपॉन थ्री। चलो अब पी क्यू आ गया, स्लोप ऑफ क्यू आर निकालते हैं, स्लोप ऑफ क्यू आर क्या आ जाएगा यहाँ पे, slope of Q R simple y three minus y two. अब देखो पहले x two minus y two minus y one हो गया, इस बार देखेंगे अपन y two y three minus y two upon x three minus x two. चलो देखते हैं किसका किसका आंसर परफेक्टली आ रहा है। Y three is what, y three is what one, और उसके बाद y one minus two upon four minus one, ठीक है ओके चलेगा। Y three two minus minus plus okay one minus minus two, ठीक है। किसका किसका आंसर आ, ये मुझे बताओ कि स्लोप इक्वल आ रहा है कि नहीं आ रहा है। ओके दोनों का स्लोप इक्वल आ रहा है दोस्तों, दोनों का स्लोप इक्वल आ रहा है क्या, पी क्यू और क्यू आर का स्लोप इक्वल आ रहा है क्या, ठीक है ओके। चलो फिर बहुत लोगों का ये आंसर आ चुका है दोस्तों, देखते हैं इसका किसका किसका आंसर करेक्ट आया। अब P Q Q R one minus two कितना आ गया, माइनस वन बाय कितना आ गया four minus one is minus one by three. तीसरा निकालेंगे पी आर, पी आर निकालेंगे फटाफट से, पी आर निकाल लेते हैं, देखते हैं एक सेकंड क्या गड़बड़ हुआ है यहाँ पे। ओके दोस्तों यहाँ पे एक चीज क्वेश्चन में गड़बड़ क्या हो गया मालूम है क्या, यहाँ पर ना क्वेश्चन में यहाँ पर होना चाहिए हमारा प्लस थ्री, तो देखिएगा टू माइनस वन कितना हो जाएगा, ओके यहाँ पर हो जाएगा हमारा प्लस थ्री होगा दोस्तों। एक गड़बड़ सी, एक गड़बड़ हुई और सारे के सारा आंसर हमारा रॉन्ग। यहाँ पर क्या होना चाहिए प्लस थ्री, ठीक है, तो प्लस थ्री होगा तो ये हमारा आंसर क्या आएगा यहाँ पे माइनस वन बाई थ्री। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा सिंपल माइनस थ्री होगा, two minus three is what minus one by three. Okay देखो दोस्तों ये चीज की वजह से थोड़ा सा क्वेश्चन में गड़बड़ हो गया दोस्तों, क्वेश्चन लिखने में थोड़ी सी दिक्कत हो गई थी, बाकी आपका आंसर करेक्ट आएगा। आप देखो अब, अब किसका स्लोप इक्वल आ गया दोस्तों, फटाफट से बताओ मुझे। यहाँ पर आपका माइनस वन बाई थ्री आया, यहाँ पे माइनस वन बाई थ्री आया। अब minus one by three minus one by three मतलब स्लोप इक्वल हो गया, राइट। अब जब स्लोप इक्वल होगा तो क्या होगा, कोलिनियर होगा। पहले नॉन कोलिनियर आ रहा था, अब हमारा कोलिनियर आ गया, राइट है दोस्तों। ओके तो minus one by three minus one by three दोनों का स्लोप सेम हो गया, तो that mean slope of P Q Is equals to what, slope of Q R. और जब slope of P Q slope of Q R equal होंगे दैट मींस क्या हो मेरे कोलिनियर पॉइंट्स, कोलिनियर पॉइंट्स, ठीक है। इस तरीके से आपको लिख देना है, बढ़िया, ठीक है। तो ये चेंजेस आपको करना है क्वेश्चन में, उसके बाद आपको सॉल्व करना है। जिसको जिसको समझ गया यस कर दो, जिसका जिसका आंसर परफेक्टली आया उसको यस कर दो। ओके, बहुत बढ़िया, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अभी अगर एक देखो हम लोग को दोनों चीजें सीखने मिल गई यहाँ पे, नॉन कोलिनियर भी कोलिनियर भी, मतलब स्लोप इक्वल नहीं होंगे तो नॉन कोलिनियर, अगर स्लोप इक्वल होगा तो कोलिनियर, ठीक है, परफेक्ट, ओके। चलिए फिर आगे बढ़ते हैं हम लोग। और क्वेश्चन है हमारे पास, हमें क्या दिया हुआ है यहाँ पे, टू मार्क्स का एक और क्वेश्चन है, find the value of k if b is what. हमें बी ऐसा दिया हुआ है और ये दिया हुआ है और उसका स्लोप दिया हुआ है। आसानी से मिल जाएगा दोस्तों, आसानी से मिल जाएगा, यस आसानी से मिल जाएगा, ठीक है। चलो यहाँ पर आ जाते हैं फटाफट से। Find the value of k, हमें फाइंड क्या करना है, के की वैल्यू फाइंड आउट कर रही है। अब के की वैल्यू फाइंड आउट करनी है तो कैसे करेंगे, सिंपल है। हमें बी क्या दिया हुआ है, बी दिया हुआ है हमें के कॉमा माइनस फाइव, उसको मैं लिख देता हूँ x one comma y one लिख देता हूँ, ठीक है। दूसरा मुझे c दिया हुआ है दोस्तों, क्या दिया हुआ है, c दिया वन कॉमा टू, और मुझे क्या दिया हुआ है, इसको मैं x two comma y two भी लिख देता हूँ। तीसरी चीज मुझे जो दी हुई, क्या दी हुई दोस्तों, स्लोप दिया हुआ है, क्या दिया हुआ है, स्लोप, क्या दिया हुआ है, स्लोप। तो स्लोप किसका दिया हुआ है दोस्तों, बीसी का दिया हुआ है। तो यहाँ पर स्लोप ऑफ बीसी मुझे क्या दिया हुआ है, सेवन। अब बताओ के की वैल्यू निकाल सकते हैं कि निकाल सकते हैं, कैसे निकाल सकते हैं दोस्तों, फॉर्मूला जरा लिखकर दिखा देना मेरे को, जिसको जिसको फॉर्मूला था फटाफट से कमेंट सेक्शन में फॉर्मूला लिखकर दिखा दो, ठीक है। फटाफट से फॉर्मूला लिखकर दिखाओ, मुझे देखना है किसको किसको ये आ रहा है। नो बच्चा, यहाँ इस क्वेश्चन में हम लोग डिस्टेंस फॉर्मूला का इस्तेमाल नहीं करेंगे, इस क्वेश्चन में हम लोग इस्तेमाल करेंगे कौन सा दोस्तों, स्लोप है ना, स्लोप के बारे में बोला हुआ तो स्लोप से ही हम लोग इसको सॉल्व करेंगे, ठीक है। ओके, के की वैल्यू जीरो भी आ गया, अरे वाह हार्दिक वेरी गुड, बहुत सारे बच्चों लोग का आंसर भी आ गया दोस्तों। ओके चलेगा आंसर दोस्तों। पहले स्लोप का फॉर्मूला लिख देते हैं, slope is equals to what, slope को हम लोग एम से भी डिनोट करते हैं, वो क्या होता है, y two minus y one upon x two minus x one. हमें स्लोप दिया हुआ है सेवन, वाई टू कितना है टू माइनस वाई वन कितना है माइनस फाइव, एक्स टू कितना है वन, एक्स वन कितना है के, ठीक है। ओके, अब यहाँ पर टू, इधर भी क्या simply seven upon one minus k, तो मुझे क्या मिल गया, यहाँ पर लिखता हूँ दोस्तों, यहाँ पर स्पेस थोड़ा कम है तो यहाँ पर लिख दो seven equal to seven upon one minus k, seven one जा सेवन, सेवन वन जा सेवन, क्या बच गया one, one multiply by one minus k equal to one, one से मल्टीप्लाई करोगे तो वन वन सेम उधर जाएगा तो minus k is equal to minus k is equal to one minus one, कितना हो जाएगा zero is equal to minus k, k equal to zero. इस तरीके से हमारा k का वैल्यू आ गया। जिसका जिसका k का वैल्यू जीरो आया दोस्तों बहुत बढ़िया, जिसका जिसका थोड़ा सा गलत हो गया रहेगा दोस्तों एक बार ट्राई करिए, बहुत सही तरीके से आपका आंसर आ जाएगा। ओके, एक बार ट्राई करिए दोस्तों आप, जिसका जिसका भी ये आंसर करेक्ट आया जीरो, k की वैल्यू जीरो आई है, अच्छे से करिएगा दोस्तों, किस तरीके से करना आपको दिख रहा है। ओके, ये दोस्तों फाइव है दोस्तों, ठीक से देखना, ठीक है। ओके, चलें y two minus y one कोई डाउट ओके चलेगा, ठीक है। आंसर आपका करेक्ट है मेरे हिसाब से जीरो जीरो बहुत लोग का आ गया कोई यहाँ पर किसी को भी दिक्कत नहीं आई है, मैं यहाँ पर आपके साथ हूँ दोस्तों फटाफट से। ओके अब एक चीज और दोस्तों, फटाफट से जो जो नए जो जो नए व्यूअर्स आए हमारे पास, जो जो भी हमारे दोस्त लोग अभी अभी ज्वाइन हुए दोस्तों, फटाफट से इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और दोस्तों अपने फ्रेंड लोग के साथ शेयर कर दीजिए। मुझे है ना, मुझे क्या करना है, मुझे ना सारे बच्चों लोग को ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देने हैं दोस्तों। एक तरीके से आपका रिवीजन ही हो रहा है, ठीक है। बहुत सारे क्वेश्चन हम लोग सॉल्व भी कर रहे हैं, रिविजन भी ले रहे हैं, ठीक है। तो जिसने जिसने ये क्वेश्चन आप लोग ने शेयर कर दिया है दोस्तों, आपने बहुत बढ़िया, जिन्होंने नहीं किया दोस्तों शेयर कर दीजिए। दूसरी चीज, चैनल को सब्सक्राइब करना है और लास्ट एक चीज और, जो आपको वीडियो को लाइक करते हुए जाना है, ठीक है। अभी भी अपना क्वेश्चन बहुत सारे बचे हुए, हम लोग उसको कंटिन्यू करते हैं दोस्तों एनर्जी के साथ। एक बार और हम लोग फिर से क्वेश्चन नंबर इसमें के टू के सेकंड पे बढ़ते हैं। हमें क्या दिया हुआ है देखो, बहुत इजीली इसको सॉल्व कर सकते हैं आप लोग आसानी से। इसका आंसर निकाल सकते हैं आप लोग, इसका आंसर निकाल सकते हैं। यस, एच और के की वैल्यू फाइंड करनी है हमें। एक ए क्या दिया हुआ मैं, एच कॉमा माइनस सिक्स, तो ए लिखता हूं मैं एच कॉमा माइनस सिक्स, इसको मैं लिखता हूं x one comma y one. भाई रीड कर लेते हैं। ए दिया हुआ है, बी दिया हुआ है, सी दिया हुआ है। आर क्या बोला, coordinates of what, triangle, coordinates of vertices of triangle, मतलब पॉइंट जो होते हैं ना ट्रायंगल उसका, ठीक है। अब यहां पर क्या बोला, हुज सेंट्रोइड इज जी, इसका सेंट्रोइड क्या है, जी दिया हुआ है। जी मतलब मैंने पहले बताया, जी मतलब ही होता है सेंट्रोइड। ओके, हमें क्या फाइंड करना, फाइंड एच एंड के। हमें किसकी वैल्यू फाइंड करनी है, एच की और के की। ये सिंपल है, देखते कैसे करना है। हमें बी दिया हुआ है, बी दिया हुआ कितना, टू कॉमा थ्री, इसको लिखते हैं x three comma y three. हमें सी दिया हुआ है माइनस सिक्स कॉमा के, इसको सॉरी एक्स थ्री वाई थ्री कैसे आ गया, पहले एक्स टू वाई टू आएगा दोस्तों, इसको मैं एक्स टू और वाई टू लिख देता हूँ, एक्स टू वाई टू, और इसको लिखता हूँ मैं एक्स थ्री वाई थ्री, ठीक है। ओके, यहां तक कोई डाउट दोस्तों, यहां तक कोई दिक्कत, कोई डाउट नहीं ना? ओके, अब हमें क्या पता है सेंट्रोइड जी हमें पता है क्या होता है, जी हमें पता है क्या दिया हुआ, जी हमें दिया हुआ वन कॉमा फाइव, जिसको हम लिखते हैं एक्स कॉमा फाइव, सॉरी क्या लिखते हैं, x one x comma y लिख देते हैं, ठीक है। अब हमें सेंट्रोइड का फॉर्मूला पता है, जी जो होता है वही होता है हमारा एक्स कॉमा वाई, और वो किसको इक्वल होता है, सिंपल सा x one plus x two plus x three divided by three comma y one plus y two plus y three divided by three, right है दोस्तों। Okay, x1 is what, x1 is h, x2 is what, x2 is 2 and x3 is what, minus 6. तो h plus 2 minus 6 upon 3, यहाँ पे यहाँ पे क्या जाएगा, h plus 2, h plus 2 minus 6 upon 3, right है यहाँ तक। Okay, comma y1, y1 कितना हमारे पास, y1 है हमारे पास माइनस सिक्स, ओके, y2 कितना अपने पास थ्री, y3 कितना अपने पास वाई थ्री हमारे पास के, ठीक है। अब डिवाइडेड बाय थ्री, साथ ही साथ दोस्तों, साथ ही साथ क्या दिया हमें, एक्स कॉमा वाई भी दिया हुआ, देखो ध्यान दो क्या दिया, वन कॉमा फाइव। यहां तक कोई डाउट दोस्तों, यहां तक कोई डाउट? और थोड़ा सिंप्लीफाई कर लेते हैं और आगे बढ़ते हैं दोस्तों। क्या आएगा सिंपल सा, h plus two minus six minus four upon three, ठीक है, कॉमा यहां पर क्या जाएगा, six minus six plus three minus three plus k upon three, ठीक है। अब क्या होगा, यहां तक आगे सबका h is equal to seven and k is equal to eighteen. ये वाओ, बहुत स्मार्ट बच्चे हमारे दोस्तों, JR Tutorials की फैमिली बहुत स्ट्रांग है, बहुत स्मार्ट है, ठीक है। चलिए अभी बढ़ते हैं, इसका सोल्यूशन निकालते हैं। और हमें क्या मिला यहाँ पे one comma five is equal to h minus four upon three, और यहाँ पर माइनस सिक्स का क्या होगा, minus three minus three plus k upon three, इतना मिल गया। अब करना होगा हमें कंपेयर, तो comparing both the side, both the side compare करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, देखो h minus four upon three के मिल जाएगा वन, तो वन हमें क्या मिल जाएगा, one is equals to one is equals to h minus four upon three, और दूसरा फाइव हमें क्या मिल जाएगा, minus three plus k upon k upon three. देख लेते हैं एक बार, चेक कर लेते हैं क्या, h minus four upon three minus three plus k upon three, ठीक है, minus three plus k upon three, right, three one three is equals to h minus four, यहाँ पे जाएगा three plus four is equals to h, h की वैल्यू कितनी मिल गई हमें, एच की वैल्यू मिल गई हमको सेवन, ठीक है। क्या मिल गया दोस्तों, seven, h is equals to what, seven, right है यहाँ तक। और हम निकालेंगे यहाँ पर अभी k की वैल्यू, तो फाइव थ्री जा थ्री और यहाँ पे minus three plus k, five three जा फिफ्टीन, फाइव थ्री जा fifteen, fifteen plus three is what, eighteen, तो k की वैल्यू कितनी आ गई हमारी एटीन। देखो आंसर मिल गया हमको h comma k, h is what seven and k is what, k is what over eighteen, right दोस्तों। चलिए ट्राई करिए एक बार, जिसको नहीं है दोस्तों एक बार फिर से देखिए वीडियो को, रिवाइंड कर लेंगे तो ज्यादा आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। प्लीज ओके, किसी को कोई डाउट रहेगा दोस्तों आपके लिए कमेंट सेक्शन आपके सामने, कोई भी डाउट कोई भी दिक्कत पूछो दोस्तों, मैं यहीं पे खड़ा हूँ। ओके राहुल सर आपके इधर ही है दोस्तों, लोफी ओके ठीक है, बहुत बढ़िया, सही है, seven comma eighteen, seven comma eighteen, seven comma eighteen, बहुत सही है, ठीक है। चलो फिर अभी हम लोग आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, एक और क्वेश्चन लेते हैं, हमारे पास बहुत क्वेश्चन है दोस्तों, क्वेश्चन की कोई कमी नहीं है। अब यहाँ पे बोला हुआ है क्वेश्चन नंबर थ्री, जो हमारे तीन मार्क्स के लिए क्वेश्चन पूछता है दोस्तों, तीन मार्क्स, ठीक है, तीन मार्क्स का क्वेश्चन है। Find the ratio in which point K comma seven divide the segment, इसमें डिवाइड करता है, और अल्सो फाइंड करना हम लोग को के। अरे बाप रे, एक ऐसा क्वेश्चन है। तो हम लोग को सबसे पहला क्वेश्चन करो, क्या बोला, find the ratio, ratio find करने बोला दोस्तों, क्या बोला हुआ है, रैशो, ठीक है। चलो रैशो फाइंड कर लेते हैं। सर सर आपका नाम, मेरा नाम दोस्तों नौशाद है, मैं आपके इलेवेंथ स्टैंडर्ड में मैथमेटिक्स सिखाता हूँ। अगले साल मैं आपको जरूर मिलूंगा वहां पे, जहां पे आप अगर इलेवेंथ में मैथ सीखने आएंगे ना जब मेरे पास, तो मैं आपको मैथ्स टू ले लूंगा, maths two, mostly maths two, और कुछ चैप्टर जो मैथ्स वन के वो भी मैं ले लूंगा, ठीक है। चलिए फिर अभी और आ, ठीक है, बहुत बढ़िया, बहुत सारे दोस्तों का सही चल रहा है, सही है, okay, thank you so much, thank you so much sir, you are teaching good, okay चलेगा, बहुत बढ़िया, ठीक है। अब हम लोग चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, ठीक है। चलो फिर हमें क्या फाइंड करना है, सबसे पहले रैशो फाइंड करना। रैशो को मैं क्या लिख सकता हूँ, रैशो जो होता है ना उसको हम लोग लिखते हैं एम इज टू एन, ये फाइंड आउट करना है, ठीक है। दूसरा, दूसरा क्या बोला हुआ है, in which point K comma seven divide the segment. Segment जो हमारे पास ए है, ए क्या दिया हुआ हमको एट कॉमा नाइन, ओके, और बी हमें दिया हुआ है वन कॉमा टू। हमको क्या बोला लास्ट में, ये होने के बाद के भी फाइंड करो। तो सबसे पहले हमें M is to N find करना है, एम इज टू एन मतलब एम वन एन फाइंड करना है सबसे पहले, ये फाइंड आउट करेंगे। और दूसरा स्टेप होगा हमारा के फाइंड आउट करना। आसान है दोस्तों, लगता हार्ड है लेकिन आसान है दोस्तों, ट्राई करो। जिसको जिसको क्वेश्चन आ रहा है दोस्तों ट्राई कर लो, मैं यहाँ पर हूँ, आप लोग ट्राई करेंगे तो मुझे आंसर समझ में आएगा। Two is to five JR tutorial student, who is this JR tutorial student, अपना नाम ही JR Tutorials स्टूडेंट रख दिया, two is to five, right दोस्त। देखते हैं अभी, देखते हैं सही आंसर है कि नहीं आपका, सॉल्व करते हैं इसका आंसर, देखते हैं क्या आएगा। सबसे पहले देखो रैशो के बारे में बोला हुआ है, तो रैशो कौन से फॉर्मूले में इस्तेमाल हुआ तो उसको रिकॉल करो। आपको याद है कौन से फॉर्मूले में इस्तेमाल हुआ था? मुझे थोड़ा थोड़ा सा याद आ रहा है, कौन सा, section formula, right, section formula है दोस्तों, यस परफेक्ट। जिसका जिसका सेक्शन फॉर्मूला बहुत सही, तो यहां पर मैं लिखूंगा section formula, using section formula. लेकिन सेक्शन फॉर्मूला लगाने से पहले आपको यहां पर लिखना पड़ेगा x one comma y one और यहां पे लिखना पड़ेगा x two comma y two. अब फॉर्मूला जिसको जिसको याद नहीं है मैं यहां पर याद करा रहा हूं दोस्तों, देख लो। जो हमारा सेक्शन फॉर्मूला हमें कोऑर्डिनेट देता है, किसका कोऑर्डिनेट देता है, एक पॉइंट का, तो वो पॉइंट हमारे पास यहाँ पर है। क्या है पॉइंट वो, मान लो ये ए है, ये बी है, मैं इसको लिख लेता हूँ ओ लिख लेता हूँ, चलो ओ नहीं, ओ तो अपन ओरिजिन को लिखते हैं, ए बी यहाँ पे डी लिख देता हूँ। तो डी के कोऑर्डिनेट्स हमारे पास क्या है, के कॉमा सेवन, जिसको अपन डिनोट करते हैं एक्स कॉमा वाई से, ठीक है। अब हमारे पास देखो क्या है, हमारे पास सेक्शन फॉर्मूला अप्लाई कर दो। सेक्शन फॉर्मूला अप्लाई करने से पहले सबसे पहले हम लोग एक्स कॉमा वाई लिखते हैं। अब इसको ट्रिक, ट्रिक मतलब बोल सकते हैं एक तरीके से हम लोग जिसको याद कर रहे हैं। तो हमें सबसे पहले फॉर्मूला में लिखते हैं नीचे m plus n, m plus n, ऊपर भी m n m n। M के साथ क्या होता है दोस्तों हमारा एक y, y, m के साथ हमारा क्या था टू वाला, लेकिन सबसे पहले x coordinate है तो x वाले सारे आ जाएंगे, x x two one plus y y two one plus. याद हो गया? देखो दोस्तों कैसे आएगा फॉर्मूला, क्लियर हो रहा है? बहुत बढ़िया। जिसका जिसका फॉर्मूला जिसने सही लिखा है वो बहुत सही है, जिसका जिसका आंसर आ गया वेरी गुड दोस्तों, वेरी गुड वेरी गुड, ठीक है। अब इसका आंसर निकालते हैं फटाफट से दोस्तों। आप लोग स्मार्ट हो, मुझे पता है, आप लोग JR Tutorials के फैमिली हो दोस्तों, ठीक है। चलिए फिर अभी स्टार्ट कर दिया तो इसको सॉल्व भी करना है। अब हमारे पास x कॉमा वाई कितना दिया हमें, k कॉमा सेवन दिया हुआ है, ठीक है, लिख दिया यहाँ पे। हमारे पास m की वैल्यू नहीं है तो m को मैं वैसे रखूंगा, x2 है मेरे पास, x2 कितना है वन, तो यहाँ पे लिखूंगा one into m plus n कितना है मेरे पास नहीं है, x1 है मेरे पास एट एन, ठीक है, अपॉन m प्लस एन ऐसी रहेगा, कॉमा M मेरे पास नहीं दोस्तों, y2 है मेरे पास, कितना है टू एम, एन मेरे पास नहीं है दोस्तों, लेकिन y1 है मेरे पास, y1 कितना है मेरे पास नाइन, तो nine n upon m plus n. यहां तक किसी को डाउट है दोस्तों? यहां तक कोई डाउट? यहां तक मेरे हिसाब से किसी को कोई डाउट नहीं आना चाहिए। बहुत इजी क्वेश्चन है दोस्तों। नेक्स्ट स्टेप क्या होगा हमारा ये बता दो मुझे, नेक्स्ट स्टेप क्या हो सकता है आपके हिसाब से, जिसका देखते हैं किसका किसका राइट आ रहा है। मेरे को बस स्टेप बताओ, इसके बाद मैं क्या करूंगा। यस दोस्तों, क्या स्टेप लिखते क्या हम लोग जिस चीज को जो हम लोग करने वाले हैं। Sir best, thank you so much. Hello sir, Rahul sir कहाँ है? राहुल सर आपके दोस्त यहीं पर है, कुछ चैप्टर्स मेरे ले रहे हैं, कुछ चैप्टर आपके राहुल सर ले रहे हैं। ओके बहुत सही है। आ, मुझे दोस्त बताना इसका स्टेप, इसके बाद स्टेप क्या होगा वो बताओ मुझे, मैं लिखूंगा क्या। आ, चलेगा ठीक है, देख रहे किसी बच्चे का। ओके यस यस, जिसका भी ये, ओके I am ठीक है। यहाँ पर देखो दोस्तों, आपको अगर नहीं समझ में आया तो मैं बता रहा हूँ आपको, सिंपल सा यहाँ पर हम लोग लिखेंगे दोस्तों कंपेयरिंग बोथ द साइड। क्या करेंगे? कंपेयरिंग करेंगे, कंपेयरिंग बोथ द साइड। अभी शॉर्ट शॉर्ट फॉर्म में लिखा, पिछले क्वेश्चन में मैंने फुल फॉर्म लिखा था, अभी शॉर्ट में लिख दिया। मतलब क्या, जो हमारा एक पहला पार्ट है वो पहले पार्ट को इक्वल होगा, that means k is equals to what, k equal होगा हमारा m plus eight n upon m plus n को इक्वल होगा, ठीक है। दूसरा हमारा ये ये क्या होगा, दूसरा पार्ट जो है हमारा सेवन, सेवन किसको इक्वल होगा, टू प्लस एम किसको इक्वल होगा, two plus m plus nine n upon m plus n. यहां पर m प्लस एन जाएगा उस साइड, तो seven multiply by m plus n equal to two m plus nine n. अब सेवन से मल्टीप्लाई करेंगे seven m plus seven n, two m plus nine n, ठीक है। अब सेवन एन उस साइड जाएगा, टू एम इस साइड जाएगा, seven m minus two m, seven m इधर पे क्या minus seven plus nine n, ये क्या जाएगा five m is equal to what, ये कितना हो जाएगा टू, टू एन हो जाएगा दोस्तों। क्या हो जाएगा टू एन, यहाँ पर गलती से मैंने एम लिख दिया वापस से, यहाँ पर एम आएगा, एन आएगा दोस्तों, एन, तो क्या हो जाएगा टू एन। अब हमें निकालना क्या है एक्चुअली एम अपॉन एन, क्या निकालना है दोस्तों एम अपॉन एन। तो यहाँ पर सिंपली एम के नीचे एन को ले लो और टू के नीचे फाइव को ले लो, तो एम अपॉन एन कितना आ गया two upon five, that is m is to n कितना आ गया टू इज टू फाइव, क्या आ गया टू इज टू फाइव। तो रेशियो मिल गया हम लोग को, that is the first answer. And the second one is what we need to find value of k, ठीक है। तो हमारा स्टेप क्या होगा, हमारे पास m है, इसके नीचे सॉल्व करना है दोस्तों, इसके नीचे आपको सॉल्व करना है, तो हमारे पास स्पेस नहीं है तो मैं यहां पर डायरेक्टली करता हूं। m की वैल्यू कितनी है टू डाल दिया, प्लस एट इंटू इसकी वैल्यू कितनी है फाइव डाल दिया, m की वैल्यू टू, टू प्लस फाइव कितना आएगा two plus eight four five forty plus two plus five is what seven, forty two divided by seven six, k की वैल्यू कितनी आ गई दोस्तों सिक्स आ गई, ठीक है। बहुत सही, बहुत सही दोस्तों, बहुत सही तरीके से आप लोग जा रहे हैं, बहुत सही तरीके से आप लोग आपके क्वेश्चन को सॉल्व कर रहे हैं दोस्तों, बहुत सही। मेरे बच्चे स्मार्ट है, मुझे पता है, ठीक है। JR Tutorials की फैमिली एकदम स्ट्रांग है, स्मार्ट भी है, ठीक है।
बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। जे आर टू स्टूडेंट करके एक और बच्चा आ गया। ओके बहुत सही है। ओके चलेगा। अब बढ़ते हैं हम लोग, अब बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे, जहां पे क्वेश्चन नंबर थ्री का हमारा पहला हो गया, अब सेकंड में देखेंगे। Find the point on x axis which is equidistance from minus three comma four and one comma minus four. दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन को बच्चे समझ में नहीं, मतलब समझ में नहीं लेते कि मतलब किस तरीके से इसको समझना है। बहुत ईजी है, एक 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 है ना, एक चीज होती है, सबसे पहले डायग्राम बना लो। अगर आपने डायग्राम मतलब एक तरीके से रिप्रेजेंटेशन समझ लेना क्या होता है ये, तो आप आसानी से सॉल्व कर सकते हो। देखो मैं आपको समझा कर देता हूँ। मान लो सबसे पहले मैं एक्स और वाई कोऑर्डिनेट सिस्टम बनाता हूँ। ये मेरा है वाई एक्सिस वर्टिकल वाला, ये है मेरा एक्स एक्सिस, इसको मैं ज़रा सा ऊपर और नीचे खसका देता हूँ, इसको मैं थोड़ा सा नीचे ले लेता हूँ, ओके, और इसको मैं थोड़ा सा यहाँ पे ले लेता हूँ, ठीक है, चलेगा। अब इसके ऊपर मैं डिफरेंट कलर की पेन से मार्क करता हूँ पॉइंट्स को। तो सबसे पहला पॉइंट इसको मैं लिखता हूँ एक्सिस, एक्सिस लिख देता हूँ। आप लोगों को पता है एक्सिस क्या होता है, ये वाई एक्सिस है और ये वाई एक्सिस है, ठीक है। मैं बार बार लिखते हैं, टाइम पास नहीं करता, आपको समझाता हूँ। आप यहाँ पे ए पॉइंट क्या है, माइनस थ्री कॉमा फोर, क्या है, माइनस थ्री कॉमा फोर। तो एक्स की वैल्यू माइनस थ्री कहाँ पे आएगी, देखो ये ओरिजिन है, तो यहाँ पर जाएंगे तो minus one, minus two, minus three, minus three हो गई यहाँ पे, एक्स की वैल्यू माइनस थ्री और वाई की वैल्यू फोर, तो वन टू थ्री फोर, ये आ गया मेरा माइनस थ्री कॉमा फोर वाला पॉइंट, तो इसको मैं ए लिख देता हूँ। दूसरा क्या है, one comma minus four, x की वैल्यू वन यहाँ पे, वाई की वैल्यू माइनस फोर, ऊपर या नीचे दोस्तों, नीचे जाना पड़ेगा, ठीक है। तो one two three and four, ये पॉइंट मेरा क्या होगा, one comma minus four, that is my point B. अब दोनों में से पास होने वाली मेरे को लाइन बनानी है, उसको मैं डिफरेंट कलर से बना तो ज्यादा अच्छे से क्लियर होगा आपको। देखो दोनों में से पास होने वाली लाइन अभी जा तो नहीं रही है, लेकिन मैं इसको लेके चला जाऊंगा। देखो मेरे को शिफ्ट करता हूँ क्योंकि मेरे पास स्केल नहीं दोस्तों, तो मेरे को ऐसे ही बनाना पड़ता है हर बार, ठीक है, ओके, ठीक है, आ गया। अब देखो यहाँ पे ये मेरी लाइन मिल गई। अब इस चीज को समझना, मुझे क्या फाइंड करना है, find the point on x axis which is equidistance from A and A क्या है मेरा minus three comma four and B is what one comma minus four. तो मुझे एक्स एक्सिस पे ऐसा पॉइंट फाइंड करना है जो क्या है मेरा इक्विडिस्टेंस है, किससे, ए और बी से। तो लेकिन किसके ऊपर बोला है, एक्स एक्सिस पर, मतलब ये एक्स एक्सिस है, इसके ऊपर जो ये पॉइंट होगा वो क्या होगा दोस्तों, देखो एक्स एक्सिस पर वाई कोऑर्डिनेट की वैल्यू क्या होती है दोस्तों, जीरो होती है। Okay, red colour sir please change the red colour. Okay, red colour आपको दिख नहीं रहा, चलेगा, मैं इसको ओवरराइट करता दूसरे कलर से, कोई दिक्कत नहीं। तो यहाँ पर मैं बी लिख देता हूँ वन कॉमा माइनस फोर और इसको मैं माइनस थ्री। ओके, सारे पॉइंट्स में लिखकर दिखा दे रहा हूँ वापस से, एक बार फिर से देख लो आप लोग। ये वाई एक्सिस है, ये एक्स एक्सिस है, ठीक है। सॉरी दोस्तों अगर आप लोग को तकलीफ हुई है। तो यहाँ पर हम देखो ये आपकी रेड कलर को मैंने ओवरराइट कर दिया, आप लोग को अभी दिख रहा होगा। तो b is equal to what, okay. अब देखो यहाँ पर ए कोऑर्डिनेट क्या है मेरा minus three comma four, B coordinate क्या है मेरा वन कॉमा माइनस फोर, ठीक है।
ओके चलो बहुत बढ़िया। अब मुझे क्या फाइंड आउट करना है वो चीज को समझो। मुझे पॉइंट ऑन पॉइंट ऑन क्या फाइंड करना है, एक्स एक्सिस फाइंड करना है। अब आप लोग बताओ एक्स एक्सिस पर होता क्या है, एक्स एक्सिस पर वाई कोऑर्डिनेट की वैल्यू क्या होती है, जीरो। यहाँ पर सिंपली मैं क्या लिखूंगा, वाई कोऑर्डिनेट पे जीरो लिखूंगा और एक्स कोऑर्डिनेट को मैं एक्स रखूंगा। और मुझे क्या फाइंड करना, point on X axis find करना। तो मुझे एक्चुअली फाइंड क्या करना है, एक्स की वैल्यू फाइंड करनी है, और जब एक्स की वैल्यू मिल जाएगी तो मुझे एक कोऑर्डिनेट मिल जाएगा, ठीक है, आसान है। लेकिन यहाँ पर क्या बोल दिया, मान लो ये पॉइंट है, इसका नाम है मैंने रख दिया ए बी, यहाँ पर लिख दिया मैंने एम रख दिया। तो मुझे क्या बोला, एम जो पॉइंट है ना वो इक्विडिस्टेंस किससे, ए से भी और बी से भी। यहाँ पर मैं सेंटेंस लिखता हूं, एम क्या है मेरा, M is equidistance, equidistance from A and B. इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब हुआ M A M is equals to what, B M, right है। इसका, इसका मतलब यही है दोस्तों। ओके दोस्तों सही है दोस्त, कलर चेंज कर दिया मैंने, बहुत बढ़िया दोस्त, मैंने कलर चेंज किया जस्ट आपके सामने, मैंने कलर का रेड कलर का इस्तेमाल नहीं कर रहा हूँ अभी, मैं दूसरा येलो ले रहा हूँ, चलेगा, ये दिख रहा है आपको? ओके ओके चलेगा, ठीक है। अब इसका आंसर देखते क्या आएगा। अब A M is equal to B M है, that means A M का जो डिस्टेंस होगा वही मेरा बी एम का होगा। That means मैं क्या कर सकता हूँ, सिंपली यहाँ पर मैं ऐसे लिख सकता हूँ। अब ए एम का क्या होगा, फॉर्मूला डालो। अब मैं इसको लिखता हूँ, इसको लिखता हूँ X one comma Y one लिखता हूँ, इसको मैं लिखता हूँ X two comma Y two लिखता हूँ, और इसको मैं लिख देता हूँ X three comma Y three, ठीक है। अब X three comma Y three मुझे पता है एक्स कॉमा जीरो है, क्या है, एक्स कॉमा जीरो। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? लिख देता हूँ यहाँ पे साइड में, आपको ज्यादा क्लियर होगा क्या है point, minus three comma four, उसको मैंने लिया X one comma Y one. दूसरा मेरे पास बी क्या है, मेरे पास क्या है वो वन कॉमा माइनस फोर, उसको मैंने ले लिया X two comma Y two, ठीक है। और तीसरा है मेरे पास पॉइंट एम जो क्या है, दोनों से इक्विडिस्टेंस है, that means X three comma Y three is equals to what, X three comma Y three. दो तरीके से कर सकते हैं दोस्तों इसको, एक तो आप मिड पॉइंट फॉर्मूले से भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन आप ऐसे भी कर सकते हैं, दो तरीके आपके पास। देखो मिड पॉइंट फॉर्मूले से भी कर सकते हैं, लेकिन चलेगा, आप ऐसे डिस्टेंस फॉर्मूले से भी करेंगे तो भी आपका आंसर करेक्ट ही आएगा, ठीक है। X three comma Y three और तीसरा क्या आएगा यहाँ पे, आ, ये मेरा X three comma Y three, मतलब एक्स कॉमा जीरो है। चलो अब फॉर्मूले को डालते हैं ए एम और बी एम के केस में, दोनों में रूट डाल देंगे। अब ए एम में मेरे पॉइंट्स क्या है, ए एम में मेरा ये पॉइंट्स है, मतलब ये वाला और ये वाला। फॉर्मूला क्या होगा, X three comma X one का square plus Y three minus Y one का स्क्वायर। यहाँ पे X three minus X two का square plus Y three, sorry Y three, okay right right Y two का स्क्वायर। देखो हम हमको हमारे क्वेश्चन के हिसाब से हमारे फॉर्मूले को ढाल लेना है, समझ में आ रहा है, हमको हमारे क्वेश्चन के हिसाब से हमारे क्वेश्चन को हमारे फॉर्मूले को ढाल लेना है, ठीक है। ओके चलो आगे चलते हैं फटाफट से। यहाँ पे हमारे पास x3 की वैल्यू है, x3 है हमारे पास दोस्तों, कितना है, x है, तो x3 को मैं x लिख दूंगा, माइनस x1 कितना है मेरे पास, x1 है मेरे पास माइनस थ्री, तो क्या हो जाएगा प्लस थ्री का स्क्वायर। उसके बाद y3 है मेरे पास, y3 हाँ है जीरो, y1 है मेरे पास माइनस फोर का स्क्वायर, ठीक है। सिमिलरली यहाँ पे x3 है मेरे पास x, x2 है मेरे पास वन, तो वन का स्क्वायर, y3 है मेरे पास कितना जीरो, और y2 कितना है मेरे पास minus four, minus minus plus four का स्क्वायर, ठीक है। अब taking square on both side, अब ये क्यों कर रहा हूं, क्योंकि देखो दोनों साइड मेरा स्क्वायर रूट है। अब स्क्वायर रूट को अगर मैं गायब करना चाहूंगा तो मैं क्या करूंगा, taking square on both the side. तो जब यहां पे स्क्वायर होगा तो स्क्वायर स्क्वायर रूट कैंसिल, यहां पे स्क्वायर होगा तो स्क्वायर स्क्वायर रूट कैंसिल, ठीक है। ओके चले, बहुत बढ़िया। अब यहाँ पे स्क्वायर स्क्वायर रूट क्या हो जाएगा, कैंसिल होगा, मतलब क्या, यहाँ पे मैंने स्क्वायर लिया, यहाँ पे मैंने स्क्वायर लिया, okay, square square root cancel, यहाँ पे क्या हो जाएगा a plus b whole square, यानी कि a square plus two a b plus b square, ये हो जाएगा। यहाँ पे लेंगे zero minus four is what, minus four, minus four का स्क्वायर क्या होता है, ओके दोस्त थैंक यू सो मच, बहुत अच्छा पढ़ा दो, एक बच्चे ने मुझे कमेंट किया, बहुत बहुत शुक्रिया। अब माइनस फोर का स्क्वायर क्या हो जाएगा सिक्सटीन, ओके, और यहाँ पे स्क्वायर लेंगे तो a minus b whole square, a minus b whole square क्या होता है, a square minus two b b square, यहाँ पर क्या है x square minus two x plus one, यहाँ पे zero plus four is what four, four का square is what sixteen, right है इतना कोई डाउट कोई दिक्कत मेरे हिसाब से तो नहीं होगी, ठीक है। अब देखो सारी चीजें हमारे सामने है, सारी चीजें हमारे सामने है, अब क्या करना, हमारा आंसर लेके आना है। देखो क्या लाना है हमको, x की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। अब x square plus six x plus nine plus sixteen, x square minus two x plus one plus sixteen. अब देखो प्लस सिक्सटीन उस साइड जाएगा तो माइनस सिक्सटीन हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। एक्स स्क्वायर इधर पे उधर जाएगा तो माइनस एक्स स्क्वायर जीरो हो जाएगा। समझ में आया? तो एक्स स्क्वायर और सिक्सटीन दोनों तरफ से गायब हो गए। अब यहाँ पर क्या बच गया सिक्स एक्स, तो सिक्स एक्स के पास किसको लेके आएंगे टू को, तो सिक्स एक्स माइनस क्या हो जाएगा प्लस टू एक्स, नाइन इधर पे जाएगा उधर जाएगा तो क्या minus nine plus one minus eight, six plus two eight, x equals to what minus eight by eight, x की वैल्यू कितनी आएगी माइनस वन, ठीक है। अब जरा डायग्राम में देखेंगे, अगर डायग्राम में आप लोग देख रहे रहेंगे, अगर जैसे मैंने ड्रॉ किया उस तरीके से देखा जाए तो देखो ये माइनस वन पे आ रहा है कि नहीं आ रहा। अगर आप लोग देखो ये जीरो है, ये वन है, ये टू है, मतलब ये क्या माइनस वन पॉइंट है। तो मुझे डायरेक्टली देखो मैंने ग्राफिकली भी मेरा आंसर करेक्ट आया दोस्तों, ग्राफिकली मेरा आंसर करेक्ट आया, और यहाँ पर मेरा कैलकुलेशन करने के बाद भी आंसर एकदम परफेक्ट आया हुआ है, ठीक है। तो मेरे कोऑर्डिनेट्स क्या हो जाएंगे, coordinates on x axis, coordinates full form लिख लो, यहाँ पर मैं लिखता हूँ क्या है मेरा एक्स कॉमा वाई, यानी minus one comma zero is what अब आंसर। कोई डाउट? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया दोस्तों, बहुत सही, आप लोग का सबका आंसर परफेक्ट है दोस्त, ठीक है। अब एक और क्वेश्चन लेते हैं और उसके बाद फिर लास्ट के जो जो फोर मार्क्स का बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, फोर मार्क्स के क्वेश्चन है दोस्तों। Find the coordinates of the points of trisection of the segment AB with A two comma seven and B minus four comma minus eight. अब इसको कैसे करेंगे, ठीक है, अब इसको समझते हैं।
मिड पॉइंट यूज करो सर। हाँ मिड पॉइंट से मैंने पहले बोला दोस्त, इसको आपने ना, कौन था दोस्त, एक बार मैं आपका नाम पढ़ लेता हूँ। मिड पॉइंट यूज करो, विभू सिंह, या राइट राइट, आप मिड पॉइंट से भी कर सकते थे दोस्त, लेकिन कुछ क्वेश्चंस के कैसा होता है कि मालूम है हम लोग कभी कभी ना मिड पॉइंट से नहीं ला सकते, कभी कभी ऐसा हो जाता है, तो ये मेथड भी आपको पता होना चाहिए दोस्त, ठीक है। मिड पॉइंट से भी आप कर सकते थे, लेकिन ये भी आपका करेक्ट है, ठीक है। हाँ मिड पॉइंट से जो अश्विनी देरेकर, हाँ कर सकते दोस्त, आ, आप कर सकती हो, मिड पॉइंट से भी कर सकती हो, आपका आंसर आएगा, ठीक है, क्योंकि पता है आपको एम क्या है, दोनों का मिड पॉइंट है, तो ये क्या करेंगे, इन दोनों को ऐड करके डिवाइड बाय टू, इन दोनों को ऐड करके डिवाइड बाय टू, बाद में दोनों साइड को कंपेयर करेंगे, कंपेयर करके आप आंसर ला सकते हैं। चलो बहुत सही, ये सब प्रैक्टिस दोस्तों, आप प्रैक्टिस भी बोल सकते हैं दोस्त, आपके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी है, ठीक है। अब चलो, अब और भी बहुत सारे क्वेश्चन है, उसको भी हम लोग सिंप्लीफाई करते हैं, और हम लोग को ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इसको भी लेना है, उसके ऊपर बेस दो क्वेश्चन और है वो भी हम लोग को लेना है, ठीक, मतलब इसके वो लेना नहीं, वो आपके लिए मैंने एक क्वेश्चन रखा हुआ है, आप सिंप्लीफाई करेंगे, आपके लिए प्रैक्टिस के लिए रखा हुआ है, ठीक है। इसको सॉल्व करते हैं हम लोग, फटाफट से आ जाओ। अब यहाँ पे क्या बोला, find the coordinates of the point of trisection. Trisection का मतलब समझते हैं, कोई लाइन है ना, कोई लाइन, इसको अगर तीन इक्वल पार्ट में अपन डिवाइड करें, कितने इक्वल पार्ट में, तीन इक्वल पार्ट। अगर तीन इक्वल पार्ट में मैं इसको डिवाइड कर रहा हूं, मान लो ये मेरा पॉइंट लाइन है, ये इतना बड़ा सा लाइन है, इसको तीन इक्वल पार्ट में डिवाइड कर रहा हूं, मतलब कि अगर मैं इसको ट्राइसेक्ट कर रहा हूं, समझ में आ रहा है, ट्राइसेक्ट कर रहा हूं। अगर आप लोगों ने अगर नाइन्थ स्टैंडर्ड का अगर आपने ट्रायंगुलर चैप्टर देखा रहेगा तो वहां पर भी एक ट्राइसेक्शन का क्वेश्चन है आपके लिए, आप अगर उसको देखेंगे तो आपको उधर पे भी ट्राइसेक्शन वर्ड का इस्तेमाल हुआ है। तो ट्राइसेक्ट वर्ड का मीनिंग ही होता है किसी भी एक लाइन को तीन इक्वल पार्ट में डिवाइड कर दो। दोस्तों फोर मार्क्स का बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यहाँ पर मैं लिखता हूं ए, यहाँ पर मैं लिखता हूं बी। अब यहाँ पर पॉइंट क्या है मेरे पास, टू कॉमा सेवन, और यहाँ पे पॉइंट क्या है मेरे पास, minus four comma minus eight. अब मैं इसको ट्राइसेक्ट कर रहा हूं, मतलब तीन इक्वल पार्ट में डिवाइड कर रहा हूं। मतलब मान लो इतनी बड़ी लाइन है, इसको मैं तीन इक्वल पार्ट में डिवाइड करूंगा, दैट मीन्स ये पार्ट इक्वल टू ये पार्ट इक्वल टू ये पार्ट। समझ में आ गया। अब तीन पार्ट में डिवाइड कर रहा हूं, मतलब देखो अब मैं तीन इक्वल पार्ट में डिवाइड करता हूं तो वन वन वन, मतलब तीनों को जब मैं मिलाऊंगा तो मेरा पूरा पार्ट बन जाएगा। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? तो इसको पहले इसको मैं वन लिखूंगा, दूसरे इसको भी वन लिखूंगा, तीसरे इसको भी वन लिखूंगा। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? इसका मतलब क्या, ये पूरे का मतलब अगर मैं इसको तीन हिस्से में डिवाइड करता हूं, अगर मैं किसी लाइन को तीन हिस्से में डिवाइड करता हूँ, तीन हिस्से का ये एक भाग है, ये तीन हिस्से का भी ये एक भाग है, और ये तीन हिस्से का भी क्या है, एक भाग है। इतना क्लियर हो गया। ट्राइसेक्ट मतलब क्या होता है, किसी भी चीज को तीन इक्वल पार्ट में डिवाइड करो और डिवाइड करने के बाद अब डिवाइड कर दिया तो तीसरे का वो एक भाग है, राइट दोस्त, राइट है कि नहीं? तो तीसरे का अगर वो एक भाग है तो उसको मैं सिंपली एक लिखता हूं, ऐसा मैंने समझने के लिए लिख रहा हूं। क्लियर हो गया। अब ये पॉइंट्स में भी कुछ नाम लिखना है हम लोग को, वही तो फाइंड करना है, ये कोऑर्डिनेट्स फाइंड करना है, ये कोऑर्डिनेट फाइंड करना है, कैसे करेंगे? तो इसको मैं लिख देता हूँ पी, इसको लिख देता हूँ क्यू, ठीक है। अब पी लिखता हूं और क्यू लिखता हूं, इसको फाइंड आउट करता हूं। चलो देखते हैं कैसे करेंगे। ट्राइसेक्ट वाला दोस्तों क्वेश्चन है, बहुत ईजी है। सबसे पहले हम लोग देखो इसको लिखते हैं x one comma y one और इसको लिख देते हैं x two comma y two. सबसे पहले फॉर Point P, P find कर रहे हैं। तो डायग्राम वापस से बनाओ, क्यू को गायब कर दो वहां पे। अभी सेम डायग्राम वापस से बनाओ, यहाँ पे लिखो ए, यहाँ पे लिखो बी, यहाँ पे लिखो टू कॉमा सेवन, यहाँ पे लिखते हैं माइनस फोर कॉमा एट और यहाँ पे लिखते हैं पी। अब देखो, अब इस, इस चीज को देखना, यहाँ पर मैं जो अभी बताने जा रहा हूँ बहुत इंपॉर्टेंट है। आ, यहाँ पर मैंने पी को जो हिस्सा लिया है उसमें कितने पार्ट है, वन पार्ट, और देखो एपी में कितना पार्ट है, वन पार्ट, और पी बी में कितना पार्ट है, वन वन टू पार्ट। मतलब मेरा जो P जो है, मतलब मेरी ए बी जो लाइन है उसको दो पार्ट में डिवाइड किए, लेकिन दोनों भी इक्वल नहीं है। दोनों कौन से रेशो में डिवाइड हुए, रेशो हमको यहाँ पर क्या मिला, here M is to M क्या मिला हमें, एम इज टू एन मिला हमें वन इज टू टू मिला, ठीक है, इतना क्लियर हो गया। एम इज टू एन क्या मिला, वन इज टू टू मिला। अब वन इज टू टू मिल गया। अब सिंपल है, मुझको इसके कोऑर्डिनेट फाइंड करने हैं, किसके, पी के। कैसे फाइंड आउट करूंगा, मुझे अगर रेशो पता है और मुझे पॉइंट फाइंड आउट करना है तो कैसे करते दोस्तों, using section formula, right, section formula, perfect. क्या आएगा, यूजिंग सेक्शन फॉर्मूला, ठीक है, सेक्शन फॉर्मूला का इस्तेमाल करेंगे। फॉर्मूला क्या देता है हम लोग को, पी का कोऑर्डिनेट देगा, क्या देगा, एक्स कॉमा वाई देगा। कैसे देगा, सिंपल फॉर्मूला याद करने का ट्रिक, सबसे पहले m plus n, m plus n लिख दिया इतना, उसके बाद यहाँ पे लिखो m, यहाँ पे लिखो n, यहाँ पे n, यहाँ पे n, m के साथ हमेशा x x लिख लो, x x लिख लो, y y लिख लो, y y लिख लो, ठीक है। टू आता है, वन आता है, टू आता है, वन आता है, इस तरीके से आपको फॉर्मूला लिख लेना है। कोई डाउट, कोई डाउट दोस्तों? बहुत बढ़िया, ठीक है, चलें आगे। सेक्शन दो सही एकदम, वरद एकदम मस्त पढ़ाई कर रहे हो आप, all the best for exam. हम लोग बढ़ते हैं फटाफट से, ठीक है, चले फिर आ जाते हैं हम लोग आगे आ जाते हैं। P क्या आ गया हमारा, x comma y हमको निकालना है। हमारे पास m is to n दिया हुआ है, हमें m is to n कितना दिया हुआ है नीचे लिख लेते हैं, कितना टू वन प्लस वन दिया हुआ है, m two, one plus two, one plus two, m की वैल्यू वन। अभी एक्स टू देखते हैं, एक्स टू हमारे पास कितना है, एक्स टू हमारे पास माइनस फोर, यहाँ पे लिखूंगा माइनस फोर प्लस एन कितना है टू, एक्स वन कितना है यहाँ पे हमारे पास टू, यहाँ पे लिख देंगे टू, ठीक है। अब यहाँ पे आते हैं, एम कितना हमारे पास वन, वाई टू कितना है एट, एम एन कितना हमारे पास टू और वाई वन कितना हमारे पास सेवन है, ठीक है, एट प्लस सेवन, ठीक है, seven two fourteen, okay perfect. अब देखो यहाँ पे एट, यहाँ पर क्या हमारे पास वाई वन कितना है हमारे पास सेवन है, राइट है यहाँ तक, ओके। अब यहाँ पर देखो क्या हो जाएगा, minus four plus four divided by three, यहाँ पे एट सेवन टू जा फोर्टीन डिवाइडेड बाय थ्री, राइट है यहाँ तक, ओके। अब माइनस फोर प्लस फोर कितना हो जाएगा, जीरो, जीरो और divided by three zero, eight plus fourteen कितना हो जाएगा, एट, एट प्लस फोर्टीन। देखो कोई कोई डाउट है यहाँ पर, एक बार चेक कर लेते हैं, यहाँ पे कोई हमारा कुछ रॉन्ग हो रहा है क्या। यहाँ में क्या पॉइंट दिया हुआ है, माइनस एट दिया हुआ है, राइट। हम लोगों ने क्या लिखा यहाँ पे प्लस एट लिखा है, देखो यहाँ पे एक गड़बड़ हो गया दोस्त, यहाँ पे माइनस एट आएगा, यहाँ पर भी माइनस एट आएगा, ठीक है।
अब यहाँ पर हम लोग करेंगे इसको solve. Minus eight plus fourteen कितना होता है दोस्तों? सिक्स होता है, और सिक्स डिवाइड बाई थ्री कितना होता है हमारा? टू होता है। तो हमारा कोऑर्डिनेट्स क्या आ गया? पी का एक्स कॉमा वाई कितना आ गया हमारे पास? टू हो गया, राइट है इतना? जीरो कॉमा टू आ गया दोस्त, परफेक्ट, जीरो कॉमा टू। अब सिमिलर वे में जैसे अपन ने पी का निकाला वैसे क्यू का निकालेंगे। देखो कैसे, मान लो मेरे पास एक और लाइन है, सेम लाइन है, इस बार मैं क्या करूंगा, मुझे क्यू फाइंड करना है, तो क्यू को लिखूंगा, यहाँ पे लिखूंगा बी, यहाँ पे मुझे पॉइंट्स क्या दिया है minus four comma minus eight और टू कॉमा सेवन, क्या दिया minus four comma minus eight, यहाँ पे क्या दिया टू कॉमा सेवन। इस दफा देखो हम लोग ने पी को नहीं लिखा, पी को नहीं लिखा मतलब अब देखो क्यू, क्यू बी में कितना पार्ट आ रहा है वन पार्ट, और ए क्यू में कितना पार्ट आ रहा है टू पार्ट। तो हियर वी हैव, हियर हमारे पास जो रेशो है एम इज टू एन वो क्या है two is to one, right है। इस बार हमारा रेशो चेंज हो गया, उल्टा हो गया, राइट। अब बाकी सारे सॉर्टेड। देखो एक बच्चे का आंसर, महक का एक आंसर आ चुका है, क्या आया बच्चा टू, क्या आया था आपका minus two comma minus three, perfect. So देखते किसका किसका ये करेक्ट आंसर आया, देखते चेक करते। चलो फटाफट से अभी यहाँ पर हम लोग वापस से अगेन यूजिंग सेक्शन फॉर्मूला लगाते हैं, सेक्शन फॉर्मूला डाल देते हैं। चलो सेक्शन फॉर्मूला डाला, क्या आ जाएगा दोस्त, सिंपल सा हमें क्यू का कोऑर्डिनेट मिलेगा, एक्स कॉमा वाई मिल जाएगा वापस से। तो क्यू एक्स कॉमा वाई क्या हो जाएगा, सिंपल फॉर्मूला वापस से बनाते हैं, m plus n, m plus n, वापस से m m n n plus plus x x y y two one two one, ठीक है। अब m की वैल्यू इस केस में क्या है टू है, एक्स टू मेरे पास कितना है, एक्स टू है मेरे पास माइनस फोर, एन मेरे पास कितना है वन है, एक्स वन कितना है टू, ठीक है, ओके चलेगा नीचे टू प्लस वन, यहाँ पे m कितना है टू, वाई टू कितना अपने पास, y two is what minus eight, okay, और प्लस एन कितना अपने पास one, seven divided by m plus n two plus one, ठीक है। अब टू इंटू माइनस फोर कितना हो जाएगा minus eight, minus eight plus two is what six, ठीक है, तो minus sorry minus two minus six हो जाएगा डिवाइडेड बाय थ्री। अब टू एट जा sixteen, minus sixteen plus seven, minus sixteen plus seven कितना हो जाएगा दोस्तों माइनस नाइन हो जाएगा, minus nine divided by three. Simplify कर लेंगे तो क्यू के कोऑर्डिनेट्स क्या आ गए हमारे, क्यू के कोऑर्डिनेट्स क्या आ गए एक्स कॉमा वाई, मुझे क्या मिल गया दोस्त यहाँ पे, यहाँ पे मिल गया minus two comma minus three. तो हमारे ट्राइसेक्शन के पॉइंट्स दोनों मिल गए कि नहीं मिल गए, ट्राइसेक्शन के दोनों पॉइंट्स मिल गए। पहला पॉइंट मिला हमें, तो यहाँ पे लिखेंगे तो point of trisection, point of trisection हमें क्या मिल गया, पहला पॉइंट जो मिला दोस्त यहाँ पे पहला पॉइंट जो मिला हमें जीरो कॉमा टू मिला, और दूसरा पॉइंट क्या मिला हमें minus two comma minus three. तो यहाँ पर क्या लिखेंगे, पॉइंट ऑफ ट्राइसेक्शन क्या मिला zero comma two and minus two comma minus three. समझ में आया पक्का, कोई डाउट कोई दिक्कत दोस्त मैं यहां पर हूं, ठीक है। अब सिमिलर वे में आपको बोला होता ट्राइसेक्शन नहीं, फोर इक्वल पार्ट में डिवाइड किया होता, तो उस केस में हम लोग को तीन पॉइंट फाइंड करने होते और हमारा one is two one is two one is two one के राशि में डिवाइड होता और सेम वे में हम लोग इसको सिंप्लीफाई करते, ठीक है, चलेगा।
ओके ठीक है दोस्त, बहुत बढ़िया। अब एक लास्ट क्वेश्चन देखते हैं और उसके बाद हम लोग आपके लिए प्रैक्टिस क्वेश्चन दे देंगे आपको और आप लोग सॉल्व करिएगा। Find K if P Q parallel to R S and P का पॉइंट दिया हुआ, क्यू का पॉइंट दिया, आर का दिया हुआ, एस का दिया हुआ, हम लोग कोऑर्डिनेट दे दिया हुआ है। हमें क्या बोला हुआ है, P Q parallel to R S. इसका मतलब बहुत इंपॉर्टेंट है, ये मैंने आपको स्टार्टिंग में नहीं बताया क्योंकि मुझे लास्ट में बताना था। देखिए कोई भी दो लाइन अगर पैरेलल होती है ना दोस्तों, पैरेलल लाइन का स्लोप हमेशा सेम होता है। पैरेलल आपको पता है सबसे बेस्ट एग्जांपल आपकी नोटबुक, जिसमें दो लाइन कभी भी जाके एक दूसरे को मीट नहीं करती है और दोनों का स्लोप हमेशा क्या होता है, इक्वल होता है। That means मैंने दो लाइन ऐसे करके बना ली और दो लाइन पैरेलल है, that means दोनों का स्लोप क्या होगा, इक्वल। इसका मतलब ये P Q parallel to R S, that means slope of P Q is equal to slope of R S, ठीक है। अब स्लोप ऑफ पी क्यू क्या हो जाएगा, अब सबसे पहले हम लोग इसको वन डाल के रख देते हैं, पी लिखते हैं। पी मेरे पास क्या है, पी है मेरे पास टू कॉमा फोर, यहाँ पे क्या हो जाएगा x one comma x two, x one comma y one, sorry x one comma y one आ जाएगा, x one comma y one. Q मेरे पास क्या है थ्री कॉमा सिक्स, वो क्या हो जाएगा x two comma y two, ठीक है। आर क्या है मेरे पास थ्री कॉमा वन, वो क्या हो जाएगा x three comma y three, और एस मेरे पास है दोस्तों फाइव कॉमा के, क्या है five comma k, that means x three x four comma y four, ठीक है। इधर तक कोई डाउट? ओके, अब सबसे पहले स्लोप ऑफ किसका निकालेंगे, स्लोप ऑफ, इसको नंबर वन डाल दिया, अब स्लोप ऑफ पी क्यू निकालेंगे। स्लोप ऑफ पी क्यू क्या होगा, y two minus y one upon x two minus x one. Y two is what, y two is six, y one is what four, तो six minus four upon six minus four upon three minus two, क्या हो जाएगा six minus four is what two, three minus two is what one. तो स्लोप ऑफ पी क्यू क्या आ गया मेरा, slope of P Q simple सा क्या आ गया मेरा, आ गया टू आ गया। अब सिमिलर वे में स्लोप ऑफ क्या निकालूंगा, दूसरा कौन सा स्लोप है, आर एस, आर एस का भी सेम, लेकिन पॉइंट्स यहाँ पे चेंज हो गए। पहले वक्त हमारे पास, पहली बार हमारे पास था y two minus y one, अब हमारे पास पॉइंट क्या है y four minus y three. तो सिंपल सा y four minus y three upon x four minus x three. अब एक्स वाई फोर कितना है मेरे पास, वाई फोर है के, वाई थ्री है वन, एक्स फोर है फाइव, एक्स थ्री है three, k minus one upon five minus three is what two, ठीक है। अब यहां तक ये तो हो गया, इसको नंबर टू डाल दो और इसको नंबर थ्री डाल देते हैं, बस एक और स्टेप और हमारा आंसर हमारे सामने है दोस्तों, ठीक है, आ गया मेरा नंबर थ्री। लेकिन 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 मतलब slope of P Q is equals to, sorry यहां पर स्लोप ऑफ आर एस आएगा दोस्तों, क्या आएगा स्लोप ऑफ आर एस। तो slope of P Q is equals to slope of R S कहां से मिला, वन में से, तो from one two and three, next step from one two and three दोस्तों। वन टू थ्री में से हमें क्या मिल गया? वन टू थ्री में से हमें मिला, क्या मिला सिंपली ये दोनों इक्वल, तो क्या मिल जाएगा? Two is equals to what k minus one upon, एक बार चेक कर लेते हैं, k minus one upon two, ठीक है। एक बार फिर से इसको देख लेते हैं क्या मिला हम लोग को, k minus one, k minus one upon five minus three यानी कि टू, राइट है। ओके, अब टू टू ज़ा four, k minus one, k four plus one is equals to k and k is equals to what five, right दोस्तों। इस तरीके से आपका सारे के सारे क्वेश्चन आज हम लोगों ने सिंप्लीफाई कर लिए, बहुत इजी तरीके से आपके आंसर्स भी निकाल लिए दोस्तों। बहुत बढ़िया, आप लोग बहुत अच्छे तरीके से पढ़ाई कर रहे हैं, मुझे पता है। बहुत सारे स्मार्ट बच्चे हमारे, हमारे जेआर फैमिली बहुत स्ट्रांग है, मेरे बच्चे भी बहुत स्ट्रांग है, ठीक है। सबने एकदम बहुत अच्छे तरीके से आज कॉपरेट किया, बहुत अच्छे तरीके से आपने अपने आप को प्रिपेयर कर लिया बोर्ड के एग्जाम के लिए, ठीक है। तो आज यहाँ पर हम लोग ने Coordinate Geometry का जो चैप्टर है उसके रिवीजन बहुत अच्छे तरीके से कंप्लीट किया दोस्तों। इस तरीके के क्वेश्चन आपको एग्जाम में पूछेंगे और यहाँ पे एक थोड़ा सा आपके लिए छोटा सा सरप्राइज, यानी कि आपको दो क्वेश्चन मैंने दिए हुए, आप लोग ट्राई करेंगे। देखो आपको पहला क्वेश्चन बोला हुआ है जहां पे जो ट्राइसेक्ट वाला पार्ट था ना, उसी तरीके से ये फोर इक्वल पार्ट में डिवाइड किया वाला पार्ट है। तो जहां पर हम लोग ने लाइन को फोर इक्वल पार्ट में डिवाइड किया, मैंने पहले ही एक्सप्लेन कर दिया आपको। तो फोर इक्वल पार्ट में डिवाइड किया तो one is to one is to one is to one. तो पहला पॉइंट फाइंड करेंगे, समझ लो ए बी दिया हुआ है तो हम लोग फाइंड करेंगे पी, तो पी कैसे मिलेगा हम लोग को वन इज टू थ्री का रेशो। इसी तरीके से टू इज टू टू का रेशो और लास्ट में थ्री इज टू वन का रेशो। इस तरीके से हम लोग सॉल्व करेंगे और हम लोग को ये वाला क्वेश्चन भी सॉल्व करके मिल जाएगा। और सेम क्वेश्चन क्या है, यहाँ पर आपको बताना है कि ये जो पॉइंट्स दिए हुए ना आपके वर्टाइसेस है किसके, इक्विलैटरल ट्रायंगल के। तो आपको कौन सा फॉर्मूला इस्तेमाल करना पड़ेगा, इक्विलैटरल ट्रायंगल का सबसे मेन प्रॉपर्टी क्या होता है, तीनों साइड्स क्या होता है इक्वल। तो आपको डिस्टेंस फॉर्मूला लगाना है और इस क्वेश्चन को भी सॉल्व करना है। तो ये था आपका होमवर्क, ठीक है। चलिए बहुत मजा आया आपके साथ इंटरेक्ट करके। आज के लिए बस इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट नेक्स्ट वीडियो में जहां पे हम लोग एक नया चैप्टर लेंगे और नए चैप्टर का रिवीजन लेंगे, ठीक है। तब तक के लिए stay tune and good bye.